नमस्ते जी, नमस्ते। क्या हाल चाल है आपके? सर हम बहुत अच्छे हैं, आप सुनाइएगा। हम भी बहुत बढ़िया हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। स्टार्ट करें? हाँ सर जी, क्या स्टार्ट करने वाले हो आज? मैं आपको बता दूं, देखो ऐसा है, अमेंडमेंट्स के बारे में आप जानते हैं, भर भर के पूछा जाता है क्वेश्चन पेपर के अंदर। आप ये भी जानते हैं कि पीछे मई 2020 का एग्ज़ाम मर्ज हो गया नवंबर में आकर, ठीक है? हाँ सर जी ठीक है। तो जो अमेंडमेंट हर छः महीने पे अमेंडमेंट आती हैं आपके इनडायरेक्ट टैक्स के पेपर में, आप ये भी जानते हैं। तो आपके मई 2020 के लिए जो अमेंडमेंट्स एप्लीकेबल थी उनको मैं डिटेल्ड एनालिसिस दे चुका हूं ऑलरेडी। जो आपकी अमेंडमेंट्स नवंबर 2020 एग्जाम के लिए एप्लीकेबल हैं उनका भी डिटेल्ड एनालिसिस मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं। इसके साथ साथ अभी आपकी एक रिक्वायरमेंट और आई थी, आ रही थी बेसिकली पहले से ही, कि हमें एक रैपिड रिवीजन और दे दो ताकि लास्ट मोमेंट पर हम अमेंडमेंट्स को इकट्ठा देखकर जा सकें। अच्छा ठीक है जी, तो साहब वो भी मैंने आपको दे दिया, लगभग छः सात दिन पहले मैंने ये उनको रैपिड रिवीजन दे दिया, मतलब आपको रैपिड रिवीजन दे दिया। करीब डेढ़ घंटे के आसपास का ये वीडियो है जिसमें आपकी सारा का सारा जो नवंबर 2020 के जो <clears throat> अमेंडमेंट थी वो यहाँ पर कवर है। इक्का दुक्का ये भी फोन आता है, सर जी मैंने ये वाली अमेंडमेंट क्लासेस नहीं देखी हैं, तो क्या मैं अगर डायरेक्ट रैपिड रिवीजन देख लूं तो काम चल जाएगा? आपके इस शिद्दत और जो बचा हुआ समय है एग्जाम का उसे ध्यान में रखते हुए मैं यही कहूँगा कि हाँ, अगर आपने ये नहीं भी देखा है तो आप डायरेक्ट इसे देख लीजिएगा, क्योंकि अब ये सब देखने का समय नहीं है, क्योंकि समय बहुत नज़दीक है। रैपिड रिवीजन देखो, आई होप सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। और अगर कोई पॉइंट इसमें आपको समझ में ना आ रहा हो या लग रहा हो कि मुझे थोड़ी और डिटेल की आवश्यकता है, तो डिटेल्ड एनालिसिस वाली जो अमेंडमेंट क्लास है वहां से आप झांक लीजिएगा, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं <clears throat> जिन्होंने या तो ये वाली क्लासेस नहीं पढ़ी थी किसी भी कारणवश, पढ़ी थी तो भूल भाल गए, क्या था कैसे था, क्योंकि पीछे तो लॉकडाउन को सबने एंजॉय किया है, हमने भी किया और आपने भी किया। लेकिन अमेंडमेंट्स इक्वली इंपॉर्टेंट हैं। जितनी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट आपकी नवंबर, मैं फिर से कह रहा हूं सुन लीजिएगा, जितनी इंपॉर्टेंट आपकी नवंबर 2020 एग्जाम वाली अमेंडमेंट्स हैं उतनी ही इंपॉर्टेंट आपकी ये वाली अमेंडमेंट भी है। ध्यान से मेरी बात सुन लेना। और 30 नंबर से लेकर 35 नंबर तक का मुझे लगता है कि अमेंडमेंट बेस्ड पेपर कम से कम आना चाहिए, इतना तो कम से कम आना चाहिए ही चाहिए, और इन अमेंडमेंट्स की उतनी ही इक्वल इंपॉर्टेंस है। पर चक्कर ये है कि सर मेरे पास तो समय नहीं है कि मैं इतने सारी अमेंडमेंट्स को इकट्ठा देख पाऊं ऐसे वैसे, तो ये काफ़ी आ रही थी रिक्वायरमेंट कि इनका भी हमें एक रैपिड रिवीजन मिल जाए तो बड़ा शानदार सा काम हो जाएगा। तो कोई बात नहीं, मैंने पिछली बार अपने रिवीजन वीडियोस अपडेट किए थे मई 2020 वाले, तो वहां पर मैंने अमेंडमेंट्स की एक समरी बना बनाकर अटैच की हुई थी। मैंने उसी समरी को वहां से निकालकर, जो क्विक रिवीजन है उसको निकालकर इकट्ठी फाइल जोड़कर आपके लिए प्रस्तुत कर दिया है। तो वो रैपिड रिवीजन आपको यहाँ जो मैंने फाइल ये आप, आप देखने जा रहे हैं, ये कई सारी फाइल को जोड़कर मैंने एक फाइल तैयार की है जिसमें आपकी सारी अमेंडमेंट्स कवर हो जाती हैं मई 2020 वाली। बस यही मैं आपको बताने के लिए यहाँ पर आया हूँ और अब आप इस क्लास को एंजॉय करेंगे और अच्छे से आप इसको देखेंगे और मुझे पूरी पूरी उम्मीद है आपको इससे बहुत बहुत फायदा मिलने वाला है एग्जाम के अंदर। So don't miss it, is it okay? So डेढ़ दो घंटे, डेढ़ दो घंटे तो मतलब दोनों को मिला दिया जाए तो लगभग ढाई तीन घंटे के अंदर आपकी एक साल की अमेंडमेंट्स कवर हो जाती हैं अगर मैं दोनों रैपिड रिवीजन को मिला दूं तो। Is it okay? So don't miss it, फटाफट इसको तैयार कीजिएगा और आगे बढ़ेंगे। मैं फिर आपके सामने आता रहूंगा, फिलहाल आप अपनी इस क्लास को एंजॉय कीजिएगा, ठीक है? ओके सर जी। धर्म, शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल, सरकार, किसान, मनोरंजन के चलते हुए सबसे पहले हम देख रहे हैं चेंजेस स्पोर्ट्स वाली जो आपकी एक्टिविटीज थी वहां पर आकर। स्पोर्ट्स के अंदर जो विमेंस कैटेगरी में फीफा की बात करी जाती है, फूफा नहीं फीफा की बात कर रहा हूं, उस फीफा के अंदर एक नया पॉइंट ऐड कर दिया गया है। विमेंस कैटेगरी के अंदर जो फीफा नाम की बॉडी है और इसकी जो सब्सिडरी है, जो भी सर्विस देंगी या जो भी सर्विस लेंगी उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। ये एक ग्लोबल प्रैक्टिस है, इंटरनेशनल प्रैक्टिस है। फीफा की बात पहले भी थी लेकिन वो मेंस कैटेगरी में थी। अभी 2020 में ही खेला जाने वाला है FIFA world cup women's category, तो यहां पर जो भी सर्विस दी जाएंगी या ली जाएंगी, no question of GST. Moreover इस वीमेंस कैटेगरी के फीफा के लिए जो भी एंट्री टिकट्स होंगे उन एंट्री टिकट्स पर भी कोई जीएसटी की बात नहीं की जाएगी, भले ही उस टिकट की वैल्यू कितनी ही क्यों ना हो, राइट। तो यह आपका पहला चेंज यहां पर था जी। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, यहां गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर एक चेंज लाया गया है और वो चेंज दरअसल वैसे अदरवाइज कोई चेंज नहीं है, सिर्फ शब्दों का चेंज है, वर्डिंग चेंज है, सेंस में कोई बदलाव नहीं है। हम जानते थे कि अगर गवर्नमेंट किसी गरीब बिजनेस एंटिटी को अपनी सर्विस देती है तो उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता है। गरीब बिजनेस एंटिटी का मतलब क्या होता है सर? गरीब का मतलब होता है लाइक, अ, कि जिसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में जो टर्नओवर है वो 10 लाख 20 लाख तक सीमित हो। अब चूंकि आप जानते हैं 10 लाख 20 लाख के साथ साथ 40 लाख की भी एक लिमिट आ चुकी है, तो उसी के लिए कॉरस्पॉन्डिंग इस 40 लाख की लिमिट को भी एब्जॉर्ब करने के लिए यहां पर शब्दों में बदलाव किया गया है और कुछ नहीं। एग्जम्पशन आज भी वैसी ही है कि गरीब बिजनेस एंटिटी को जो सर्विस दी जाएंगी गवर्नमेंट के द्वारा उस पर जीएसटी नहीं है। लेकिन गरीब बिजनेस एंटिटी का मतलब क्या, जिसका पिछले साल में टर्नओवर 10 लाख 20 लाख या 40 लाख तक सीमित हो, as the case may be. Right sir, एकदम ठीक बात है। उसके बाद में आगे चर्चा आती है आपकी एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर। पहले सिर्फ राइस की जो वेयरहाउसिंग वगैरह हम किया करते थे तो उनका जो, अम, स्टोरेज थी, वेयरहाउसिंग थी, उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता था। इस चीज को एक्सटेंड किया गया है। कुछ एक एग्रीकल्चर टाइप प्रोडक्ट्स के रिस्पेक्ट में भी वेयरहाउसिंग की जो सर्विसेज है उसको एग्जम्पशन का शिकार बनाया गया है। स्टोरेज और वेयरहाउसिंग ऑफ दलिया, दाल, फल, नट्स, वेजिटेबल्स, मसाले, नारियल, शुगर केन, गुड़, raw material, fibre, cotton, flax, jute, indigo, unmanufactured tobacco, betel nuts, tendu leaves etcetera. These are some kind of, अच्छा, अलग से एक और लिस्ट बनी हुई थी कि माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए भी एग्जम्पशन है, वो पहले से ही थी। साथ में माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के साथ साथ ये एक लिस्ट बनाकर डाल दी कि इसमें कुछ फॉरेस्ट प्रोड्यूस भी हैं, कुछ एग्रीकल्चर भी हैं, कुछ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की अगली स्टेज, जैसे कि गेहूं जो होता है वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, लेकिन गेहूं की अगली स्टेज दलिया होती है, वैसे करके तो एग्रीकल्चर कनेक्टेड जो चीजें हैं, कनेक्टेड जो चीजें हैं उनकी वेयर हाउसिंग भी एग्जेम्प्ट कर दी गई है। उसके बाद एंटरटेनमेंट के अंदर मैंने आपको बता ही दिया ये कि जो वीमेन्स कैटेगरी का फीफा खेला जाने वाला है उसकी जो एंट्री टिकट है उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। अकोमोडेशन, रेंटिंग और इमूवेबल प्रॉपर्टी की इस कैटेगरी के अंदर चेंज कोई बहुत बड़ा नहीं है, जस्ट ए क्लैरिफिकेशन है कि अगर जो रूम का रेंट है उसका जो किराया बनता है अगर वो 1000 या उससे कम है, 1000 और लेस है, तो उसे एग्जेम्प्ट किया जाएगा। It just a clarification और कोई बड़ी बात नहीं। पहले भी हम ऐसे ही पढ़ते थे, आज भी वैसे ही पढ़ के चल रहे हैं। ठीक है सर जी। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में यह भी कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं है, ये लिमिट आपकी हर साल बढ़ जाती है कि जब हम इंडिया से इंडिया के बाहर जाने की बात करते हैं, एक्सपोर्ट की बात करते हैं, तो वहां पर जो भाड़ा होता है, जो फ्रेट होता है, उस फ्रेट के ऊपर जीएसटी नहीं लगाया जाता है। और मेरे हिसाब से ये कभी नहीं लगना चाहिए, लेकिन इन्होंने एक डेट फिक्स कर रखी है, पहले 2018 किया, फिर 19 किया, अभी 2020 कर रखा है। तो ये भी आपके लिए बस पहले जैसे ही था। शुरुआती दौर में जब आपने पढ़ा था, यहां लिखा था 30 सितंबर 2019 और अभी एग्जम्पशन एक्सटेंडेड टिल 30 सितंबर 2020। तो रियल में कोई एग्जम्पशन है नहीं, जो चीज पहले थी वैसे आज भी कंटिन्यू कर रही है। सोशल वेलफेयर के अंदर जो आरडब्ल्यू की हम बात किया करते थे, एग्जम्पशन की एंट्री में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हां कुछ नई क्लेरिफिकेशंस यहां पर आई है। सर्कुलर दिया है काफी बड़ा, ये सारा सर्कुलर आपको आता है। इसमें दो नई चीजें जो हमें सीखने को मिलती हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं, हालांकि वो भी आपको आती हैं कि मान लीजिए अगर यहां पर जैसे हम डालते हैं कि जानते हैं रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के केस में अगर पर मंथ पर मेंबर, हम जानते हैं कि अगर पर मंथ और पर मेंबर, पर मंथ और पर मेंबर अगर 7,500 तक तक है, इतने तक लिमिटेड है, तो जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। अब इसी में से कुछ क्वेरीज आती हैं कि मान लीजिए अगर ये आपका 9000 हुआ तो फिर टैक्सेबल होगा। हाँ टैक्सेबल तो होगा, लेकिन कितना? फुली, फुली जो 9000 है वो पूरा का पूरा टैक्सेबल अपना करवा दिया जाएगा, ना कि ऊपर वाला 1500 रुपए, पूरा का पूरा 9000 टैक्सेबल करवा दिया जाएगा। तो इस क्लेरिफिकेशन के अंदर एक बात तो ये है, हालांकि हमने पहले भी ऐसे ही पढ़ा था और ये बात क्लेरिफिकेशन के द्वारा बताई गई है। अगला point, per month per member. Per member का मतलब क्या लिया जाता है? जैसे मान लीजिए मैं हूं और मेरे पास में, मैं पर्सन तो एक हूं, मैं पर्सन तो एक हूं, लेकिन मेरे पास फ्लैट दो हैं, तो यहां मेंबर का मतलब क्या लिया जाए? Per month per member, member यहां दो हैं या मेंबर एक है? पर्सन तो एक है, लेकिन उसी कॉलोनी उसी कॉम्प्लेक्स के अंदर इस पर्सन के पास दो फ्लैट हैं, तो बताइए इसका जो मेंटेनेंस चार्ज आएगा वो दो फ्लैट का जाएगा या एक का जाएगा? ऑब्वियस सी बात है सर, दो का जाएगा। तो यहां मेंबर से मतलब फ्लैट से है कि आपके फ्लैट कितने हैं, ना कि पर्सन से है। एक व्यक्ति पे 10 फ्लैट हैं तो 7500 की लिमिट के लिए 10 मेंबर काउंट किए जाएंगे। सर अगर ज्वाइंट ओनरशिप हो तो पति पत्नी के नाम पर एक फ्लैट है तो मालिक तो दो हैं, ज्वाइंट ओनर पति पत्नी, लेकिन फ्लैट एक है, तो यहां के लिए मेंबर कितने माने जाएंगे? सर फ्लैट की गिनती करेंगे, ना कि मालिकों की। ओनर कितने हैं ये रेलिवेंट नहीं है, फ्लैट कितने हैं ये रेलिवेंट है। तो पर मंथ पर फ्लैट होना चाहिए था ये, मतलब उसका कहने का जो सेंस है per month per member, per member मतलब पर फ्लैट। बाकी सारी चीजें वही हैं जो आप पहले से जानते हैं मालिक। उसके बाद इंश्योरेंस के अंदर इन्होंने, आप जानते थे पहले आर्मी, नेवल एटसेट्रा, जो जल थल वायु हमारी सेना है, जो तटरक्षक है, जो कोस्ट गार्ड हैं, उनके लिए एक इंश्योरेंस करवाया जाता है। ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम के अंदर नॉमिनल सा प्रीमियम होता है और बड़ा रिस्क कवर होता है और उस नॉमिनल प्रीमियम पर जीएसटी नहीं होता। इसी सीरीज में, इसी श्रृंखला में सीआरपीएफ के जो जवान होते हैं, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स या सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स जो होती है सीआरपीएफ, उनको लिए भी यहां पर स्थान दिया गया है। वो भी ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम के तहत अपना इंश्योरेंस करवा सकेंगे और उनका जो प्रीमियम जाएगा उस प्रीमियम के ऊपर जीएसटी की बात भी नहीं करी जाएगी। जनरल इंश्योरेंस स्कीम के अंदर एक पॉइंट बढ़ाया गया है, ऐड किया गया है, बंगला शस्य बीमा। बंगला मतलब वेस्ट बंगाल की बात कर रहे हैं, शस्य मतलब कृषि, क्रॉप, खेती बाड़ी और बीमा। वहां के लोगों के लिए वहां की स्टेट गवर्नमेंट ने एक नई योजना चला के दी है कि वो फसलों का इंश्योरेंस करवाएंगे और उस वाले इंश्योरेंस स्कीम के अंदर जो भी प्रीमियम होगा उस प्रीमियम पर जीएसटी भी नहीं लगाया जाएगा। बिजनेस रिलेटेड बात करते हैं, जैसे कि हम जानते हैं कि अगर मैं मेरा कोई ट्रक किसी गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी को किराए पर देता हूं, हायरिंग पर देता हूं, या मैं मेरी कोई बस या मिनी बस जिसमें बैठने की कैपेसिटी बारह से ज्यादा लोगों की है, अगर वो मैं आगे किराए पर देता हूं तो मुझे वहां पर जीएसटी एग्जेम्पशन मिल जाती है। इसी सीरीज में एक चीज और ऐड करी गई है कि अगर मैं कोई electronically electric vehicle, electric bus जिसमें जो बैटरी से चलने वाली यार, जिसमें कि बारह से ज्यादा यात्रियों के बैठने की कैपेसिटी हो, अगर देता हूं नगर पालिका को, एमसीडी को या लोकल अथॉरिटी को अपना मैं देकर चलता हूं, क्योंकि जो बसेस का काम है वो जैसे गाजियाबाद, मेरठ वगैरह जैसे शहरों में ना इलेक्ट्रिक बस चलेंगी आने वाले फ्यूचर के अंदर, तो उन म्युनिसिपैलिटीज के पास इतना पैसा नहीं कि वो अपनी भाई खुद की खरीदें बस, तो और लोगों से बोला कि भाई आप खरीद कर हमें किराए पर दे दो, हम बसेस शहर में चलाएंगे आपके में, तो जो किराया होगा उस किराए के ऊपर जीएसटी की बात नहीं करी जाएगी। वो वाला पॉइंट आपका यहां पर डिस्कस किया गया है साहिब। ठीक सर जी। उसके बाद में लीगल सर्विस के अंदर भी एक बात बोली गई है। लीगल सर्विस के अंदर हम जानते हैं कि आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल हो, एडवोकेट हो, जूनियर या सीनियर, अगर ये अपनी सर्विसेज किसी नॉन बिजनेस एंटिटी को देते हैं या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को देते हैं तो जीएसटी नहीं लगाया जाता है। ठीक है जी। दूसरा, अमीर बिजनेस एंटिटी को देते हैं तो जीएसटी लगता है और वो भी रिवर्स चार्ज में लगाया जाता है। गरीब बिजनेस एंटिटी को अगर ये देते हैं तो वैसे केस में जीएसटी एग्जेम्प्ट हो जाता है, क्योंकि मांगो उसी से जो दे दे खुशी से। गरीब बिजनेस एंटिटी है जिसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर के अंदर टर्नओवर लिमिटेड रहा हो दस लाख और बीस लाख, चूंकि अभी चालीस लाख की लिमिट भी आ चुकी है तो उसके लिए कॉरस्पॉन्डिंग चेंज किया गया है कि भैया गरीब बिजनेस एंटिटी का मतलब जिसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में दस लाख या बीस लाख तक टर्नओवर सीमित हो। पुरानी वर्डिंग्स ये थी, अब इन नई वर्डिंग्स को कैप्चर करने के लिए, इसको भी कैप्चर करने के लिए इन्होंने शब्दों में सुधार किया है। प्रैक्टिकली कोई अमेंडमेंट नहीं है, सिर्फ वर्डिंग्स को इंप्रूव किया है और कुछ नहीं है। ट्रांजैक्शन एंट्री आपकी ज्यों की त्यों आज भी वैसी है कि गरीब बिजनेस एंटिटी को जो वकील साहब की या ट्रिब्यूनल की सर्विस दी जाएगी, उस पर जीएसटी आपका नहीं लगाया जाएगा। उसके बाद में यहां पर एक पॉइंट डाला गया है इंटरमीडियरी को लेकर। इंटरमीडियरी के अंदर ये नया पॉइंट यहां पर डाला गया है ये कि मान लीजिए एक व्यक्ति यहां यूएसए का है और यहां एक व्यक्ति ये श्रीलंका है, इन दोनों के लिए एक ट्रांजैक्शन मीडिएट कराई जाती है मिस्टर एक्स के द्वारा। मिस्टर एक्स ने क्या किया, यहां से गुड्स खरीदा और इंडिया बिना लाए उसे श्रीलंका वाले बंदे को बेच दिया। तो जब एनटीटी से एनटीटी की यात्रा करी जाती है, एनटीटी टू एनटीटी जब यात्रा करी जाती है मालिक, तो ये वाली जो घटना होती है, इस घटना को हम लोग सप्लाई नहीं जानते थे, ये हम सप्लाई वाले बॉक्स के अंदर बाबा की बूटी में पढ़ चुके थे। बाबा की बूटी का डायग्राम आपका अवेलेबल है my dear, कहां पर, कहां अवेलेबल है? आ, वही अपना आ, <clears throat> मेरी वेबसाइट CA Rajkumar dot com पर, वहां पर आप फ्री रिसोर्स टैब के अंदर जाकर चेक कर सकते हैं, और भी डायग्राम्स वहां पर अवेलेबल हैं। अच्छा जी, तो उसके बाद ये हमारी बात यहां पर हो गई है जी, ठीक है सर जी, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सप्लाई नहीं होती थी, जीएसटी नहीं लगाया जाता था। नाउ अब सवाल ये उठता है कि इस ट्रांजैक्शन को करने में इसने जो अपना कमीशन कमा लिया, क्योंकि सप्लायर तो यहां पर ये है, रेसिपिएंट कमीशन यहां से भी मिलेगा, कमीशन यहां से भी मिलेगा, तो इसको यहां से जो कमीशन दिया जाएगा उस पर जीएसटी लगेगा या नहीं लगेगा। यहां ये बंदा इन दोनों को अपनी एक सर्विस दे रहा है, उसके चलते ये सर्विस एक सप्लाई का रूप भी धारण कर लेती है। इसका जो ओरिजिन है वो तो इंडिया है ही है, और इसका जो डेस्टिनेशन आएगा वो सेक्शन नंबर तेरह के मुताबिक निकल के आएगा, थर्टीन, क्योंकि one of the party situated outside India, recipient बाहर का ये इनका है। तो ऐसे के अंदर जो इंटरमीडिएरी की सर्विस होती है उसके रिस्पेक्ट में हम लोग सप्लायर की लोकेशन पे बात करके चलते हैं, यानी कि वो भी मेरा इंडिया ही निकल कर आएगा, यानी कि इसके ऊपर जीएसटी अपना यहां तक तो बन रहा है। इसी कारण से गवर्नमेंट चाहती नहीं थी इस पर जीएसटी लेना, तो इसे एग्जेम्प्ट यहां पे कर दी गया। कहने का मतलब यह कि एंटिटी टू एंटिटी ये जो पूरा मॉडल था, इस पूरे मॉडल में कहीं कोई जीएसटी नहीं, ना तो गुड्स पे जीएसटी है और ना ही इस इंडियन मिस्टर एक्स की सर्विस पर कोई जीएसटी है। वही बात आपकी यहां पर बताई गई है। छोटी सी क्लैरिफिकेशन है, ज्यादा कोई खतरनाक वाली बात नहीं है। मैरीटाइम ट्रेनिंग सेंटर, उसमें क्या है, जैसा कि आप जानते हैं एजुकेशन सेक्टर के अंदर आपको अच्छे से पता है my dear, अगर ये कोई आपको सर्टिफिकेट या डिग्री ऐसी देकर चल रहे हैं जो किसी इंडियन लॉ के द्वारा रिकॉग्नाइज की जाती हो, उसको मान सम्मान मिल जाता हो, तो फिर वहां पर जीएसटी नहीं लगाया जाता है। ऐसे ही यहां पर एक इंस्टीट्यूट है जो कि मैरीटाइम ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, जो कुछ अपना ये नेविगेशन वगैरह की जो जहाज वगैरह कैसे चलाए जाते हैं पानी के, वो सब उसकी ट्रेनिंग देती है, और इसको अप्रूव किया जाता है, इनके सर्टिफिकेट को अप्रूव किया जाता है मर्चेंट शिपिंग एक्ट के तहत, यानी कि एक इंडियन एक्ट के द्वारा उसे रिकॉग्नाइज किया जाता है। तो यहां पर उस घटना के ऊपर उस फीस जो इस इंस्टीट्यूट को दी जाती है स्टूडेंट के द्वारा, उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। और यह तो बात मेरी पुरानी है कि जो इंडिया को छोड़ के जा रहे होते हैं, जो टूरिस्ट लोग होते हैं, और वो ड्यूटी फ्री शॉप से जो भी शॉपिंग करते हैं उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता है, ऐसे करके। और ये समरी जो मैं आपको दिखा।
ये आ रहा है मेरा वैल्यूएशन का चैप्टर, ऐसे करके आ जाता है। और वैल्यूएशन या कंप्यूटेशन के चैप्टर के अंदर यहाँ पर आया हुआ है एक सर्कुलर आया हुआ है इंटरेस्ट और पेनल्टी को लेकर, ये एक नया पॉइंट ऐड किया गया है। मालिक क्या कहना चाहता है ये? और उसके बाद में एक और आया है कुछ एयरपोर्ट लेवीज के संबंध में एक और सर्कुलर यहाँ पर आया हुआ है। दो सर्कुलर की यहाँ पर बात करी गई है। आइए जरा नजर डालते हैं यहाँ पर कहना क्या चाहते हैं ये। जो पहला सर्कुलर है इंटरेस्ट और पेनल्टी के बारे में, वो क्या कहना चाह रहा है? देखिए, ये बात तो हम जानते हैं कि इंटरेस्ट ऑन लोन, डिपॉजिट और एडवांसेस के ऊपर जो ब्याज होता है उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता, वो अपने गेट नंबर पांच से ही बाहर कर दिया जाता है। Is it okay? Yes sir. लेकिन अगर डिलेड कंसीडरेशन या डेफर्ड कंसीडरेशन का जो इंटरेस्ट होता है that's are liable to GST. कुछ उसी तर्ज पर यहां पर यह सर्कुलर बताया गया। सर्कुलर पढ़ने के बाद आपको लगेगा नहीं कि आपने कुछ नया सीखा, और सर्कुलर नया कुछ सिखाते भी नहीं है, जो एग्जिस्टिंग लॉ होता है उसी को इंटरप्रेट करके बताते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू समझाया गया कि मान लीजिए यहां पर ये एक मोबाइल बेचने वाले हैं और यहां पर ये आपका कस्टमर बन जाता है और मोबाइल फोन का प्राइस चालीस हजार रुपए का है, लेकिन ये बंदा इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करता है, उसने ऑप्शन दे रखा था, तो इंस्टॉलमेंट के लिए चार इंस्टॉलमेंट बनाई, ग्यारह ग्यारह हजार रुपए की, चवालीस हजार रुपए की इंस्टॉलमेंट बना दी जाती है, यानी कि चार हजार रुपए यहां पर ब्याज के शामिल हैं। सवाल ये उठता है कि क्या इस चार हजार रुपए के ऊपर भी जीएसटी आएगा या नहीं आएगा? The answer is yes. GST चालीस पर नहीं चवालीस हजार रुपए पे लगाया जाएगा, क्योंकि ये कंसीडरेशन के डिले होने की वजह से या डेफर्ड होने की वजह से आने वाला ब्याज है जो एग्जेम्प्ट नहीं है और टैक्सेबल किया जाएगा। अगर इसी बात को कुछ ऐसे देखा जाए कि मान लीजिए ये रहा आपका मोबाइल विक्रेता और ये रहा बायर, फोन 40 का है, इसे 40 ही देगा, लेकिन चालीस हजार रुपए इसके पास में नहीं थे, तो ये किसी बैंक वैंक के पास में या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास में गया और वहां से लोन लिया और लोन की किश्तें आगे चुकाएगा, लोन लेकर फोन खरीद लिया, तो ट्रांजैक्शन हो गई दो, पहली ट्रांजैक्शन ये रही और दूसरी ट्रांजैक्शन आपकी ये रही इंटरेस्ट वाली। तो ये जो ट्रांजैक्शन है यहां तो आपका जो जीएसटी है वो चालीस हजार रुपए के ऊपर ही लगेगा, मोबाइल पर तो जीएसटी चालीस हजार पे ही लगेगा, लेकिन ये जो इंटरेस्ट ऑन लोन है जो आपने बैंक से लिया था, ये इंटरेस्ट ऑन लोन है जो कि एग्जेम्प्ट हो जाता है और जीएसटी के दायरे से बाहर है। तो जो चीजें पहले थी वैसे ही चीजें आज भी आपकी मौजूद हैं। मैं फिर से बता दूं, आज इस क्लास में हम चार बड़े महान चैप्टर्स कवर करने वाले हैं। उनके अंदर मई ट्वेंटी के लिए जो भी चेंजेस आए मैं फटाफट से उनको आपको रिवाइज करा रहा हूं, उसके बाद आपकी फॉर्मल थॉरोली बातें करी जाएंगी।
उसके बाद में एयरपोर्ट लेवीज की बात करके चलते हैं। मुद्दा यह है कि जो हमारी एयरपोर्ट अथॉरिटीज होती हैं, एयर इंडिया, जैसे हमारी ये यहाँ पर हो गई <clears throat> Air India, Airport Authority of India हो गई, दिल्ली की हो गई, International Airport Authority, MIAL, NIAL, Maharashtra की, मुंबई की एयरपोर्ट अथॉरिटी लिमिटेड ये हो गई, ये अपने पैसेंजर को ढेरों सर्विसेज देकर चलती हैं, फैसिलिटेट करके चलती हैं। इन्होंने किस तरह की सर्विस दी जाती है भाई? आप वहाँ लॉन्ज बने हुए होते हैं, वॉशरूम है, बाथरूम है, ढेर तरह की सुविधाएं वहाँ पर दी जाती हैं। क्या आपसे वो पैसे ले रहे हैं? यस, पैसे लेते हैं वो, लेकिन वो डायरेक्ट आपसे पैसा नहीं ले रहे, क्योंकि आपके लिए बड़ा इनकन्वीनियंट हो जाएगा कि आप एयरक्राफ्ट ऑपरेटर जो स्पाइस जेट वगैरह हैं उनको टिकट के पैसे अलग दें और यहाँ पर वॉशरूम या लॉन्ज यूज करने के पैसे इनको अलग से देके चलें, ये थोड़ा इनकन्वीनियंट हो जाता है। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी क्या करती है कि ठीक है, सर्विस तो भैया जी आपको हम दे ही रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है पैसेंजर जी, लेकिन हम आपसे कलेक्शन इस रूट से करके चलेंगे, आप इनको दे देना, हम इनसे ले लेंगे। इस केस के अंदर who is the supplier of service, supplier of service जो है वो एयरपोर्ट अथॉरिटी ही है, और जो कलेक्शन हो रहा है वो थ्रो किया जा रहा है aircraft operator SpiceJet Air India के थ्रू, लेकिन वो पैसा निकला किसकी जेब से है, कंसीडरेशन कौन दे रहा है इनकी सर्विस के बदले, वो पैसेंजर ही दे रहा है। तो इस केस के अंदर जीएसटी लगेगा या नहीं लगेगा? एग्जम्पशन कहीं पड़ी नहीं, सप्लाई ये है, इंट्रा इंटर भी देख लेंगे, जीएसटी तो लगेगा, लेकिन कौन भरेगा? ये जो कलेक्शन करने वाली एजेंसी है जो एयरपोर्ट अथॉरिटी के बिहाफ पर कलेक्ट कर रही है, क्या ये देगी? जी नहीं। जो सप्लायर है, आरसीएम लगता नहीं, तो जो सप्लायर है वही जीएसटी का पेमेंट करके चलेगा। तो जो भी पैसा इनके थ्रू कलेक्ट किया जा रहा है, एयरक्राफ्ट ऑपरेटर के थ्रू कलेक्ट किया गया, पैसेंजर डेवलपमेंट फी के नाम से या यूजर डेवलपमेंट फी के नाम से जो कलेक्ट किया गया, उस पर आपका मालिक जीएसटी निश्चित तौर पे लगाया जाएगा, और वो भी नॉर्मल चार्ज के अंदर एयरपोर्ट अथॉरिटीज को जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा। मोरओवर, ये जो एयरपोर्ट अथॉरिटी के लिए कलेक्शन कर रही हैं एयरक्राफ्ट ऑपरेटर्स, कलेक्शन चार्जेस भी अपने कुछ वसूल करेंगे। किससे वसूल करेंगे? क्योंकि ये यहां सप्लायर बन गए और यहां पर रेसिपिएंट, चूंकि इनके लिए काम कर रहे हैं तो ये इनको अपने कलेक्शन चार्जेस ये पे करेंगे। कलेक्शन चार्जेस के ऊपर जो स्पाइस जेट वगैरह है ये अपना नॉर्मल तरीके से जीएसटी का पेमेंट करके चलेगा। तो बड़ा महत्वपूर्ण सर्कुलर है और मुझे पूरी पूरी उम्मीद है इस पर बेस्ड आपके लिए क्वेश्चन पूछा जाएगा। कॉम्पोजिशन स्कीम चार, पहले तीन तरह के प्रोडक्ट पर एप्लीकेबल नहीं हुआ करती थी, लेकिन अब वो संख्या बढ़कर चार हो गई। टोबैको, आइसक्रीम, पान मसाला, नाव कोल्ड ड्रिंक वगैरह, जो एरेटेड वाटर है आपका कोल्ड ड्रिंक वगैरह, वो सब भी आपके यहाँ पर शामिल हो गए हैं। उनको भी हम यहाँ पर कॉम्पोजिशन स्कीम का लाभ नहीं देंगे, एक चेंज इसके अंदर ऐड कर दिया गया है जी।
आरसीएम चैप्टर के अंदर अच्छे खासे चेंजेस किए गए हैं। सबसे पहला चेंज किया गया है कॉपीराइट सेक्टर के अंदर। कॉपीराइट चाहे पहले म्यूजिक का हो, ड्रामेटिक हो, आर्टिस्टिक हो या, या किसी, अ, बुक्स का हो, ओरिजिनल लिटरेरी का हो, सबके लिए एक जैसा प्रोविजन था। लेकिन अब ओरिजिनल लिटरेरी को बाकी जो प्रोविजन था उसमें से बाहर निकाल लिया गया। वहां सीरियल नंबर 9 था, 9 के अब दो फाड़ कर दिए गए, 9 और 9ए। इसमें जो बुक्स हैं, जो ऑथर हैं, ऑथर वाले केस को बाहर निकाल दिया गया है, बाकी सारी चीजें ज्यों की त्यों रखी हैं। बाहर इसलिए निकाला गया कि यहां पर मान लीजिए ये आपका ऑथर हो गया और यहां पर पब्लिशर हो जाता है। इन्होंने इनको अपनी, अ, बुक का कॉपीराइट दे दिया, बदले में इन्होंने इनको कंसीडरेशन दे दिया। कंसीडरेशन मान लो 10 लाख रुपए का है, इस पर रिवर्स चार्ज लगाया जाएगा। पहले भी लगाया जाता था, आज भी लग रहा है। अब बुक्स के केस में, ऑथर के केस में नया क्या आ गया है? नया आ गया है मालिक ये, यहां यूटर्न की सुविधा दे दी गई है। यूटर्न की सुविधा क्या है? लॉमेकर ने कहा कि आरसीएम लगेगा, but at the wish of the supplier. अगर ऑथर चाहे तो सरकार को डिक्लेरेशन दे सकता है कि साहब मैं खुद जीएसटी भरूंगा, मैं रजिस्ट्रेशन भी करवा रहा हूं, आप रिवर्स चार्ज मत लगाइए। वो ऐसा कर सकता है। अगर सप्लायर खुद अपनी टैक्स लायबिलिटी को डिस्चार्ज करने की डिक्लेरेशन देता है तो भाई साहब फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिर वहां पर नॉर्मल चार्ज भी लगाया जा सकता है। परंतु ऐसे ऑप्शंस हर जगह अवेलेबल नहीं होते हैं, जो सरकार बोल देती है वैसा ही होता है, लेकिन यहां पर यूटर्न का ऑप्शन दे दिया गया है। मोटर व्हीकल के केस में बात करते हैं। मजे की बात यह है my dear कि देखिए, सबसे पहली बात गांठ मार लीजिएगा, रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल की बात कर रहे हैं, ना कि ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर की बात कर रहे हैं। इसमें अगर आपका जो, अगर आपका, मैं थोड़ा अलग तरीके से बताऊं क्या, नहीं, अगर आपका मान लीजिए नोट के तौर पर लिख देता हूं, अगर आपका जो सप्लायर है अगर वो एक बॉडी कॉर्पोरेट है तो आपका एनसीएम ही लगाया जाएगा, चाहे जो मर्जी मैटर पड़ जाए। अगर आपका सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट है तो एनसीएम लगेगा। इसके अलावा इस बात को रखने के बाद <clears throat> जो मेरे सप्लायर होते हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं, एक टाइप ए का सप्लायर हो सकता है और एक टाइप बी का मेरा सप्लायर हो सकता है, एक टाइप ए का और एक टाइप बी का सप्लायर। टाइप ए का जो सप्लायर है वो क्या है, वो नॉर्मल तरीके से अपना काम करता है, 12% का अपना वो जीएसटी भर के चलता है और साथ में अपने जो भी उसके आईटीसी वगैरह बनते हैं सारा का सारा क्रेडिट का आनंद भी लेता है। तो पहला पॉइंट मैंने आपको ये बताया, ध्यान से सुनना, सारी बात क्रक्स में दे रहा हूं। अगर मेरा सप्लायर रेंटिंग वाले केस में एक बॉडी कॉर्पोरेट है, नॉर्मल चार्ज मैकेनिज्म या फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ही लगेगा, आरसीएम नहीं लगेगा। दूसरा, अगर मान लीजिए मेरा सप्लाई टाइप ए का है जो नॉर्मली अपना जीएसटी 12% से भरता है, सारा क्रेडिट लेके चलता है, इसके रेस्पेक्ट में भी हम नॉर्मल चार्ज मैकेनिज्म ही लगा के चलेंगे, ऑलवेज इसमें भी एनसीएम लगाया जाएगा, what ever may happen. अब आता है टाइप बी का सप्लायर। तीसरा केस मैं आपके लिए बना रहा हूं। टाइप बी के वो सप्लायर होते हैं जिनके पास ये ऑप्शन होता है कि आप अपनी आउटपुट साइड पर 5% से, अगर आप अपनी आउटपुट साइड पर 5% से जीएसटी भर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको अपना आईटीसी खोना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा, सारा आईटीसी छोड़ना पड़ेगा, सिर्फ एक चीज को छोड़कर कि आपकी यहां पर रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल की सर्विस है ना, अगर आप पीछे से भी वही सर्विस ले रहे हैं, रेंटिंग की सर्विस ले रहे हैं, किराए पर वाहन देते हैं, अगर कोई वाहन किराए पर ही पीछे से ले रहे हैं तो उस रेंटिंग का तो आप आईटीसी ले पाओगे, बाकी आपको संपूर्ण आईटीसी का मोह छोड़ना पड़ेगा। अगर आपसे एसेट छीनी जा रही है तो आपकी लायबिलिटीज भी कम की जा रही है। यह है टाइप टू के सप्लायर हैं अपने, तो टाइप ए के ऊपर आगे, टाइप बी के नीचे आगे। टाइप ए वाले नॉर्मल हैं अपने कि भैया बारह परसेंट और पूरा आईटीसी, ये है कि यहां पांच परसेंट कर देंगे, बशर्ते कि एक प्रकार के आईटीसी इनपुट सर्विस रेंटिंग की लोगे तो आईटीसी मिलेगा, बाकी सारा आईटीसी आप छोड़ दीजिए। तो यहां पर आकर इन लोगों से बात करी जाती है। अगर ये टाइप बी वाले जो लोग हैं, अगर टाइप बी वाले जो लोग हैं और ये अपनी सर्विस किसे दे रहे हैं, अगर इस टाइप के जो लोग हैं अपनी सर्विस दे रहे हैं किसको किसको, एक बॉडी कॉर्पोरेट को दे रहे हैं या फिर एक नॉन बॉडी कॉर्पोरेट को बाबूजी वो दे रहे हैं। अगर एक बॉडी कॉर्पोरेट को दे रहे हैं तो आरसीएम लगेगा और नॉन बॉडी कॉर्पोरेट को दे रहे हैं तो भैया तू ही खुद भर देना, फिर तो एनसीएम ही उसके ऊपर लगा दिया जाएगा। तीन बातें दिमाग में रखनी है। नंबर एक, सप्लायर अगर बॉडी कॉर्पोरेट है तो एनसीएम, बस स्ट्रेट फॉरवर्ड। जब भी क्वेश्चन आए ये तीन पॉइंट मेरे चेक करना, चेक करना सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट है, अगर हाँ, अगर हाँ तो ठीक है भाई साहब एनसीएम लगेगा। नंबर दो, क्या सप्लाई टाइप ए का है जो नॉर्मल रेगुलर रेट से जीएसटी बारह परसेंट से सारा आईटीसी लेने वाला है? अगर हाँ तो नॉर्मल चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, चाहे जो मर्जी हो जाए। उसके बाद तीसरा पॉइंट, क्या आपका सप्लाई टाइप बी कैटेगरी का है जिसका आगे आउटपुट पांच परसेंट और बाकी सारा आईटीसी छोड़े बैठा सिर्फ उसका लेने की बात सोच रहा है? अगर हाँ तो वैसे मामले में अगर वो सर्विस दे रहा है आरसीएम के अंदर तो बॉडी ये लग जाएगा, बीसी को दे रहा है तो आरसीएम, नहीं तो एनसीएम लगाया जाएगा। छोटी सी बात, एक बारीकी इंटरप्रिटेशन मैं आपको बताना चाहता हूं। यहां पर जब बात करते हैं एनसीएम लगाया जाएगा, बिल्कुल ठीक बात है, एनसीएम लगेगा तो जीएसटी सप्लायर को ही भरना पड़ेगा, और जब सप्लायर यहां जीएसटी अपने हिस्से का भरेगा एट द रेट ऑफ पांच परसेंट भर के चलेगा, बिल्कुल ठीक बात है। क्रेडिट में उसे क्रेडिट में कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा, सिर्फ एक क्रेडिट दिया जाएगा। लेकिन जब इस टाइप का सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट को सर्विस देगा और आरसीएम की बात कर रहे हैं तो सप्लायर की अपनी कोई लायबिलिटी है ही नहीं, इसलिए उसे अब ये वाला आईटीसी भी नहीं मिल सकता, क्योंकि आईटीसी के नियमों के मुताबिक जो आरसीएम की सप्लाई होती है उनको एग्जेम्प्टेड सप्लाई कहा जाता है, और फिर उसको ये वाला फिर तो आईटीसी के नाम पर सुपड़ा साफ कर दिया जाएगा। तो यहां जब आरसीएम लगेगा तो यहां पर कोई आईटीसी सप्लायर को नहीं मिलेगा, और अगर ये वाली कैटेगरी बनती है एनसीएम लग रहा है तो फिर सिमिलर सर्विस जो ले रहा है उस पर आईटीसी मिलेगा, बाकी कुछ नहीं होगा। तीसरा एक और इसमें आया है आपके रिवर्स चार्ज चैप्टर के अंदर सिक्योरिटी लेंडिंग। बड़ा सुंदर एग्जांपल मैंने आपको यहां पर देकर समझाया हुआ है। सिक्योरिटी लेंडिंग के अंदर ये हैं हमारे प्यारे संजय सराफ सर, ये हैं प्रवीण शर्मा सर, ये हूं मैं, और यहां पर हमारे बीबी सर। इनके सर के पास में एक शेयर पड़ा हुआ है, डीमेट अकाउंट में कोई एक्सवाईजेड कंपनी का पड़ा हुआ है। मुझे दूरदर्शिता और मुझे लगता है कि एक्सवाईजेड कंपनी का जो शेयर है वो भविष्य में उसके जो प्राइसेस है वो गिरने वाले हैं, तो मैं क्या करूं? अगर प्राइस गिरने वाले हैं, जो आज पांच सौ रुपए का शेयर है वो भविष्य में चार सौ रुपए का होने वाला है, तो मैं आज पैसे कैसे बनाऊं? मैं गया इनके पास में कि क्या आपके पास एबीसी का शेयर है? उनका हमारे पास नहीं, हम पूछ लेते हैं। सराफ सर से पूछा कि आपके पास में एबीसी का शेयर करे? हाँ। तो एक काम करो, ये हमें किराए पर दे दो, तुम्हारे पास पड़ा रहेगा, कोई किराया तो तुम्हें मिल नहीं रहा है, अगर ऐसा तुम्हारी यूं ही पड़ी हुई किराए पर दे दो, बीस रुपए तुम्हें किराया मिल जाएगा। लैंडिंग फी लगा दी गई बीस रुपए। उन्होंने कहा ठीक है जी, घर बैठे बैठे बीस रुपए एक्स्ट्रा कमाई हो जाए तो क्या दिक्कत वाली बात है। उन्होंने यहां पर ट्रांसफर कर दिया, मैंने वो शेयर बीबी सर को बेच दिया। आज उसका प्राइस पांच सौ रुपए का था, पांच सौ रुपए में बेच देता हूं। नियर फ्यूचर में फिर जब बाजार में प्राइसेस डाउन हो जाएंगे, मैं चार सौ रुपए का उसको खरीद के वापस जहां से आया था उनको लौटा दूंगा। मैं यहां से शर्मा जी को लौटाऊंगा, शर्मा जी उनको लौटा देंगे। ऐसे करके किराए पर लिया, बेचा, वापस किया और ऐसे कर दिया। और इस खरीद फरोख्त के चक्कर में मैं सौ रुपए बीच में कमा गया। अब इस सौ रुपए का बंटवारा कैसे किया जाएगा? इस सौ रुपए में से देखा जाए तो बीस रुपए की तो लैंडिंग फी चली जाएगी, बचे अस्सी रुपए। अस्सी रुपए में से हो सकता है शर्मा जी भी मुझसे कुछ कमीशन मांग लें कि भैया जी मेरा भी कमीशन दो, मुझे भी, मैंने भी काम किया है, मुझे भी दीजिए। हो सकता है कुछ पैसे उनको कमीशन के देने पड़ जाएं, तो उनका जो भी कमीशन होगा, मान लीजिए दस रुपए उनका कमीशन बनता है तो सत्तर रुपए मेरी नेट कमाई हो जाती है। पूरे गेम के अंदर आरसीएम कहां लगेगा? जो भी ये किराया बना है इस पर आरसीएम लगाया जाएगा। इस ट्रांजैक्शन के अंदर सप्लायर कौन था? जो लेंडर थे, जिन्होंने सिक्योरिटी लेंड करी थी, संजय सराफ सर। बोरोवर कौन थे? मैं था। तो जब मैं बीस रुपए का पेमेंट स्टॉक ब्रोकर के थ्रू आगे करूंगा तो मुझे वहीं पर पेमेंट करने के वक्त ही आरसीएम की बात मुझसे कर ली जाएगी। रिवर्स चार्ज मुझे बीस रुपए के ऊपर देना पड़ जाएगा बोरोवर को। यह नया पॉइंट आपका यहां पर ऐड किया गया है।
साथ में जो शर्मा जी ने जो कमीशन अपना कमाया, तो कमीशन के ऊपर नॉर्मल तरीके से वो स्टॉक ब्रोकर हैं और स्टॉक ब्रोकर होने के नाते नॉर्मल तरीके से जो भी उनका बनेगा उसके ऊपर वो अपना कमीशन पे जीएसटी का पेमेंट करके चलेंगे मालिक। I hope बात समझ में आ गई होगी। हाँ बोलोगे तो बहुत ही अच्छा लग जाएगा। ठीक सर जी। नाइन फोर की बात करते हैं, नाइन फोर ऑफ सीजीएसटी, इसमें भी एक माइनर सा चेंज किया गया है। मेरी बातें ध्यान से सुनना सटीकता के साथ में। नंबर एक, ये लगता तब है जब अनरजिस्टर्ड पर्सन किसी रजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई करता है तो नाइन फोर आपका अट्रैक्ट हो जाता है जी। नाइन फोर इस समय अट्रैक्ट होता है सिर्फ रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर, उसमें भी खासतौर पे कंस्ट्रक्शन की जो एक्टिविटीज हैं वहां पर, जिससे कि कंस्ट्रक्शन के अंदर जो भी ब्लैक मनी का मूवमेंट है उसको क्योर किया जा सके, उसको रोका जा सके। रियल एस्टेट सेक्टर तक ही आपका ये लिमिटेड कराया गया है। ध्यान दीजिएगा, अगर आप कोई कैपिटल गुड्स की बात कर रहे हैं, unregistered to registered, always GST तो लगेगा, ऑलवेज वो आरसीएम के अंदर ही लगवाया जाएगा। ठीक है जी। उसके बाद में अगर अनरजिस्टर्ड सप्लायर सीमेंट की बात कर रहा है तो ऑलवेज बिना आंख बंद करके कैपिटल गुड्स दिख जाए या सीमेंट दिख जाए, ऑलवेज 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 आपको मालिक वहां पर आरसीएम लगाना है। उसके बाद कोई अदर इनपुट है सीमेंट को छोड़कर या इनपुट सर्विसेज हैं, उस मामले में क्या करके चलोगे, जैसे प्लम्बर है, आर्किटेक्ट है, कोई सरिया बेचने वाला है, कोई एटसेट्रा एटसेट्रा, जो भी बैलेंस आपके इनपुट या इनपुट सर्विस रह जाते हैं वो एक बिल्डर या प्रमोटर को आप दे रहे हैं, तो बीस परसेंट तक अनरजिस्टर्ड पर्सन से लोगे तो हम आरसीएम नहीं लगाएंगे। ध्यान से सुनना, हम आरसीएम नहीं लगाएंगे। बीस परसेंट से ज्यादा अगर आप लेते हो तो जितना ज्यादा लिया अनरजिस्टर्ड से उसके रिस्पेक्ट में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। सर अगर मान लीजिए बीस परसेंट तक हमने लिया तो आप बोले आरसीएम नहीं लगेगा, ठीक है, रेसिपिएंट नहीं लगेगा, आरसीएम नहीं लगेगा, तो क्या एनसीएम लगेगा, नॉर्मल चार्ज लगेगा, सप्लायर देगा? जी नहीं, सप्लायर भी नहीं देगा, क्योंकि सप्लायर खुद एक अनरजिस्टर्ड आदमी है, वो गेट नंबर चार से ही बाहर निकल जाता है बाबू की, बाबा की बूटी के मुताबिक, क्योंकि वो नॉन टैक्सेबल पर्सन है, उसके ऊपर जीएसटी का भार आ ही नहीं सकता। तो ना आरसीएम लगेगा ना एनसीएम लगेगा। बीस परसेंट तक मौज करो और बीस परसेंट से ऊपर अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन से अदर इनपुट या इनपुट सर्विस की खरीदारी की जाती है तो एक्सेस बीस परसेंट से ऊपर वाले अमाउंट पर लगा दिया जाएगा आपका ऐसे करके। जैसे मान के चलिएगा अगर कोई व्यक्ति अदर चीजें, मैं पॉइंट सी के संबंध में बोल रहा हूं, अनरजिस्टर्ड से लिया अट्ठारह परसेंट, रजिस्टर्ड से लिया यहां पर इन्होंने बयासी परसेंट, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। रजिस्टर्ड से लोगे तो एनसीएम ही लगता है, और अगर अनरजिस्टर्ड से लिमिट में लिया है तो ना आरसीएम और ना एनसीएम की बात करी जाती है। उसके बाद में अगर मान लीजिए अनरजिस्टर्ड से लिया आपने छब्बीस प्रतिशत, रजिस्टर्ड से लिया चौहत्तर, रजिस्टर्ड से लोगे तो एनसीएम लगना ही लगना है, और जो आपने अनरजिस्टर्ड से लिया था वो छह परसेंट ज्यादा ले लिया, लिमिट ट्वेंटी परसेंट तक की थी, तो जितना आपने ज्यादा ले लिया उस पर आरसीएम लग जाएगा, और जो अप टू ट्वेंटी परसेंट था उस पर आरसीएम लगना है नहीं, एनसीएम लगाया नहीं जा सकता क्योंकि सप्लायर आपका अनरजिस्टर्ड आदमी है। ऐसे करके आपका यहां पर नाइन फोर मालिक ये आ जाता है। टाइम ऑफ सप्लाई चैप्टर में कोई चेंज नहीं है, सब कुछ पहले के जैसा ही है।
इनवॉइस चैप्टर में एक छोटा सा बदलाव किया गया है। नॉर्मली हम लोग जानते हैं कि अगर ऐसा होता है कि जो आपका इनवॉइस है या जो भी आपका बिल ऑफ सप्लाई बाबूजी होता है, इनवॉइस या बिल ऑफ सप्लाई जो होता है, अगर उसकी जो वैल्यू है वो दो सौ रुपए से 200 से कम है, लेस देन 200 होती है, लेस देन 200 आपकी अगर वो होती है और रेसिपिएंट जो है वो आपका एक अनरजिस्टर्ड आदमी है, दोनों बातें अगर पूरी हो जाती हैं कि सामने वाला बंदा अनरजिस्टर्ड है और दो सौ रुपए से कम की अगर हम बात करके यहां पे चल रहे हैं, तो वैसे हालात के अंदर क्या किया जाता है साहब, मैं आपको बता दूं, यहां पर आकर प्रभु <clears throat> हम लोग कहते हैं कि भाई, अम, <clears throat> कि भाई इसके लिए इनवॉइस या बिल ऑफ सप्लाई इश्यू करना जरूरी नहीं है, no need to issue bill of supply और इनवॉइस, बट प्रॉब्लम ये क्रिएट हो जाएगी कि यहां पर इनपुट आउटपुट रेशियो मैच नहीं करेगा, इनवर्ड और आउटवर्ड सप्लाई में दिक्कत आएगी। तो that's why law maker has made a provision कि at the end of the day you may issue a consolidate tax invoice या bill of supply for himself so that we can arrange और मैच इनपुट एंड आउटपुट। ओके जी, बट अब चेंज क्या है वो सुन लीजिए। जो मल्टीप्लेक्स होते हैं आपके, जहां मल्टीपल स्क्रीन लगी होती है, पीवीआर, वेव एटसेट्रा, वहां पर जो आपको टिकट मिलता है, पहली बात तो ये कि जो टिकट है उस टिकट को ही इनवॉइस के नाम से जानते हैं। पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन एक्टिविटीज के अंदर भी ऐसा होता है और मल्टीप्लेक्स के अंदर भी ऐसा ही होता है। जो टिकट होती है उस टिकट को ही इनवॉइस मान लिया जाता है। लेकिन अगर टिकट डेढ़ सौ रुपए की हो तो क्या करेंगे? और नॉर्मली आप जानते हैं सामने वाला व्यक्ति भी आपका खरीदार भी रेसिपिएंट भी अनरजिस्टर्ड ही होता है, तो क्या टिकट देना जरूरी नहीं है? जैसा अभी प्रोविजन पढ़ रहे थे कि सारी टिकटें शाम को इकट्ठे करके अपने पास रख लेना, नहीं जी, टिकट इश्यू करनी जरूरी है, इनवॉइस इश्यू करना जरूरी है और वो भी इलेक्ट्रॉनिकली इश्यू करना मैंडेटरी है। My dear, MCQ आ सकता है, ध्यान रखिएगा। इलेक्ट्रॉनिकली टिकट मैंडेटरी है और चाहे वैल्यू दो सौ रुपए से कम की ही क्यों ना हो। यही अमेंडमेंट, यही चेंज आपका यहां पर बताया गया है साहब। तो ऐसे करके यहां पर यह बात कही गई है। और जहां पर मल्टीप्लेक्स स्क्रीन नहीं है वो चाहे तो इलेक्ट्रॉनिकली कर सकते हैं, वो उनकी चॉइस के ऊपर निर्भर करता है, लेकिन मल्टीप्लेक्स वालों को इलेक्ट्रॉनिक टिकट इश्यू करना मैंडेटरी है और भले ही वो उनकी वैल्यू दो सौ रुपए से कम की क्यों ना हो। तो चार चैप्टर हमारे कवर होने हैं, वैल्यूएशन का, टाइम ऑफ वैल्यूएशन का और आरसीएम का, टाइम ऑफ सप्लाई और इनवॉइस, वो आपके होने। उनमें जो मई ट्वेंटी के लिए जो जो चेंजेस आए हैं वो मैंने आप क्या है वो अमेंडमेंट सर जी? देखो भाई मेरे, अमेंडमेंट कुछ इस प्रकार से है कि पुराने समय में क्या होता था, मैं आपको यहां देखिए दिखाता हूं जरा। नॉर्मली होता क्या है कि यहां ये सप्लायर है और यहां पर ये रेसिपिएंट होता है और ये जीएसटी पोर्टल हो गया और इधर भी जीएसटी पोर्टल आ गया। ये बंदा अपने जो इनवॉइस इश्यू किए हैं उनकी रिटर्न या उनका स्टेटमेंट जीएसटीआर वन में अगले महीने की 10 तारीख तक फाइल कर देता है। और जो जो इनवॉइस यहां पर अपलोड किए जाते हैं जीएसटीआर वन में, वो जीएसटीआर टू ए के द्वारा रेसिपिएंट को कम्युनिकेट हो जाते हैं। फोकस कीजिएगा जीएसटीआर टू ए पर, यहां कम्युनिकेट हो जाते हैं और उसके बाद फिर ये अपना जीएसटीआर टू ए फाइल कर देता है अगले महीने की 15 तारीख तक। अमेंडमेंट से पहले क्या था कि अगर सप्लायर कुछ इनवॉइसेस अपने अपलोड नहीं करता है, उनका टैक्स नहीं भरता है, तो रेसिपिएंट को जब ये जीएसटीआर टू ए मिलता होगा तो उस समय वो इनवॉइस इसमें दिखते नहीं थे। ऑब्वियस सी बात है, उनका वो क्रेडिट अपनी किताबों में नहीं ले पाता था। सेक्शन 16 के अंदर ये बंदिश भी थी कि सप्लायर अगर अपने रिटर्न या टैक्स नहीं भर रहा है तो रेसिपिएंट को क्रेडिट नहीं दिया जाएगा। इसी पॉइंट पर थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया गया है। कुछ बात को ऐसे समझिएगा, जैसे मान लीजिए ये आपका यहां पर सप्लायर है और यहां से 10 इनवॉइस इश्यू किए जाते हैं सप्लायर के एंड से, और मैं मान के चलता हूं कि यहां पर हर एक इनवॉइस के संबंध में 100 रुपए का टैक्स बनता था, तो 10 इनवॉइस का टोटल टैक्स बन गया 1000। लेकिन इसने सिर्फ 7 इनवॉइस को ही जीएसटीआर पर अपलोड किया, जीएसटी पोर्टल पर अपलोड किया इसने यहां पर आकर, ठीक है सर जी, और बाकी 3 को ये मिस कर गया, बाकी 3 का टैक्स इसने नहीं भरा। ऑब्वियस सी बात है, ऑटोमेटिकली ये जीएसटीआर टू ए के अंदर इसके सिर्फ ये 7 इनवॉइसेस का टैक्स ही दिखाई दे रहा होगा, जो कि 700 आ रहा होगा। पुराने समय के अंदर इस व्यक्ति के पास जो एलिजिबल आईटीसी होता था वो सिर्फ 700 ही होता था, लेकिन अब इसके अंदर एक नई चीज ऐड कर दी गई है कि आप थोड़ा सा क्रेडिट और ले सकते हो। यह है आपके बेसिकली अमेंडमेंट। और कितना ले सकते हैं कि जो भी आपका एलिजिबल आईटीसी है, जो 700 जितना आप नॉर्मली अपना बुक कर पा रहे हो, उसका 20% निकालिए जो कि 140 रुपए आता है। और जो इनवॉइस सप्लायर ने अपलोड नहीं किए उनसे रिलेटेड जो टैक्स बनता था वो, और इन दोनों की तुलना कर दीजिए, विच एवर इज लोअर, जो कि यहां पर 140 रुपए आएगा। तो अब आपको अमेंडमेंट के बाद 140 रुपए का एक्स्ट्रा जो पहले नहीं मिलता था, अब वो आईटीसी भी मिलना शुरू हो जाएगा। और 700 ये और 140 ये, 840 रुपए का आप आईटीसी अपनी किताबों में ले पाओगे। तो सिंपल वर्डिंग्स में बात वही निकल के आती है कि जितने इनवॉइसेस सप्लायर ने अपलोड नहीं किए, या ये कहूं कि जितने का टैक्स उसने नहीं भरा, उसके संबंध में भी रेसिपिएंट को आईटीसी मिलेगा, पर कितना मिलेगा? उन इनवॉइसेस में जो अपलोड नहीं किए गए उनसे रिलेटेड अमाउंट जो बनता है वो, और जितना आपका एलिजिबल आईटीसी बनता था एज पर जीएसटीआर 2A उसका 20% which ever is lower. प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। अब यहां पर चूंकि वर्डिंग्स में स्पेशली बोला गया था जीएसटीआर 2A में जो रिफ्लेक्ट होता है उसका 20%। कुछ क्रेडिट ऐसे भी होते हैं जो रेसिपिएंट बुक तो करता है पर वो जीएसटीआर 2A में रिफ्लेक्ट नहीं होते। अगर आपने इंपोर्ट ऑफ गुड्स किया हुआ है तो वहां पर जो आईजीएसटी होगा वो जीएसटीआर 2A में रिफ्लेक्ट नहीं होगा, क्योंकि ये तो आपने इंपोर्ट किया है। या इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर से जो आपको क्रेडिट मिला था वो भी जीएसटीआर 2A के अंदर रिफ्लेक्ट नहीं होता। तो मैं फोकस करवाना चाहता हूं जीएसटीआर 2A पर, उसमें जो रिफ्लेक्टेड था उसका 20% ही आपको लेके चलना है, वो 20% और जितने के इनवॉइस अपलोड नहीं किए थे वो which ever is lower. ये अमेंडमेंट है आपकी सेक्शन 16 और उससे संबंधित है आपका रूल नंबर 36, और 36 के अंदर इवन आता है rule number, sub rule number 4, वहां पर आपकी अमेंडमेंट बताई जाती है। तो आईटीसी में आपकी यही अमेंडमेंट करी गई है। इस पर बेस्ड मैंने ढेरों क्वेश्चंस भी आपको अमेंडमेंट क्लास में करवा रखे हैं। फुल डिटेल देखनी है तो अमेंडमेंट क्लास को रेफर कर लीजिएगा। उसके बाद में फिर मैं आपको लिए चलता हूं हमारा रिवीजन वीडियो में अगला चैप्टर होगा मैनर ऑफ पेमेंट का। इसमें कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं है, नाम मात्र का चेंज किया गया है। जैसे कि जो हमारे ओइडार वाले होते हैं, online information database access and retrieval service वाले, जो इंडिया के बाहर से एनटीटी में बैठकर टीटी में सर्विस देते हैं अनरजिस्टर्ड पर्सन को, जिसके लिए हमने पूरी 3 पेज की लिंकेज करी हुई थी ओइडार कॉन्सेप्ट के अंदर। तो उनके लिए जीएसटी भरने का पहले एक स्पेशल अकाउंटिंग सिस्टम के तहत वो अपना जीएसटी पे किया करते थे, लेकिन अब ये स्पेशल अकाउंटिंग सिस्टम उनका विड्रॉ हो गया है और वो नॉर्मल तरीके से ही अपना जीएसटी डिस्चार्ज करेंगे। नाम मात्र का चेंज है। आगे एक और छोटा सा बदलाव है मैनर ऑफ पेमेंट चैप्टर के अंदर, जिसमें कोई अमेंडमेंट नहीं, सिर्फ एक शब्द सुधार है, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं है। तो <clears throat> यहां पर जो टीडीएस और टीसीएस, टीडीएस डिडक्ट किया जाता है, टीसीएस कलेक्ट किया जाता है। मैं बात कर रहा हूं सेक्शन नंबर 51 और 52 के संबंध में। तो डिडक्टी जो डिडक्ट है, डिडक्टर है, जिसने टीडीएस डिडक्ट किया है या टीसीएस कलेक्ट किया है, वो उस पैसे को सरकार को जमा कराता है और सामने वाली पार्टी के ई कैश लेजर के अंदर वो पैसा क्रेडिट हो जाता है। हमने पहले भी ऐसे पढ़ा था, आज भी हम वैसे ही पढ़ रहे हैं, बस थोड़ी सी शब्दों में सुधार थी, शब्दों में थोड़ी दिक्कत थी, उस शब्दों वाली दिक्कत को हटा दिया गया, डिलीट कर दिया गया। आप ये मान के चलो कि ये कोई चेंज है ही नहीं, जो आपने पढ़ा था वैसा ही है। एक और छोटी सी अमेंडमेंट थी, लेकिन ये मई 2020 या जून 2020 का ही, उसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। ये थी आपकी मैनर ऑफ पेमेंट संबंधी बातें। उसके बाद में फिर बात आती है आपके रजिस्ट्रेशन चैप्टर से जुड़ी हुई कुछ बात आपकी निकल के आती है, उसमें भी चेंजेस किए गए हैं। चेंजेस क्या क्या हैं, कुछ अच्छे खास हैं और कुछ बिना बात के एवं ही चेंजेस किए गए हैं। पहला चेंज है इसके अंदर, भगवान झूठ ना बुलाए, मैं आपको बता दूं, यहां ये रजिस्ट्रेशन चैप्टर, ये अमेंडमेंट क्लासेस के नोट्स हैं, मैं वहीं से रेफरेंस लेकर आपसे बात कर रहा हूं। यहां पहले एक समस्या हुआ करती थी, मान लीजिए इधर है जीएसटी डिपार्टमेंट और इधर है बैंक। जब मैं जीएसटी डिपार्टमेंट के पास में रजिस्ट्रेशन मांगने जाया करता था तो वो मुझसे कहते थे कि बैंक अकाउंट की डिटेल लेकर आओ पहले, तो मैं आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दूंगा। मैं आता था बैंक के पास में कि मुझे जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना है तो मेरा बैंक अकाउंट खोल दो। जब बैंक अकाउंट खोलने की बात आती थी तो वो कहते थे कि पहले जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लेके आओ। भाई ये क्या तरीका है? वो कह रहे हैं पहले बैंक अकाउंट लेके आओ, बैंक अकाउंट ले जाता हूं, कह रहे हैं जीएसटी रजिस्ट्रेशन लेके आओ। तो यहां पर दिक्कत थी। इसका सोल्यूशन लोग क्या निकाला करते थे कि पहले कोई और भी जो पहले से खुला हुआ अकाउंट है उसकी डिटेल दे दी और जीएसटी सर्टिफिकेट ले लिया और जीएसटी सर्टिफिकेट के आधार पर अपना बिजनेस का एक करंट अकाउंट खुलवाया और फिर अमेंडमेंट डाली कि भाई साहब मेरा बैंक अकाउंट वो नहीं ये वाला है। तो ये बिना बात की एक अनयूजुअल एक्सरसाइज हो रही थी। तो यहां पर आकर झुका कौन? ऑब्वियस सी बात है, डिपार्टमेंट झुक गया, जीएसटी डिपार्टमेंट यहां पर आकर झुक गया my dear. GST department यहां पर आकर झुक जाता है। और जीएसटी का जो डिपार्टमेंट है उन्होंने कहा कि एक काम करते हैं कि आप आइए एप्लीकेशन दीजिए, हमें शुरू में बैंक अकाउंट की कोई जरूरत नहीं है। जब आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिल जाए उसके बाद आप बैंक अकाउंट अपना खुलवा लीजिएगा और उसकी डिटेल आप हमें सबमिट कर दीजिएगा। लेकिन कर देना, एक टाइम फ्रेम भी दिया गया, 45 दिन from the date of registration और due date of return whichever is earlier. इतने समय के अंदर अंदर आप हमें ये डिटेल सौंप दीजिएगा।
अगर आपने ये डिटेल हमें नहीं सौंपी तो हम आपके जो रजिस्ट्रेशन है उसको यहां पर कैंसिल कर देंगे। इस प्रकार का प्रावधान यहां पर लिखा गया और बात बिल्कुल सही है कि भाई पहले रजिस्ट्रेशन ले लो, उसके बाद बैंक अकाउंट खुलवा लो और बैंक अकाउंट की डिटेल आप एक तयशुदा टाइम के अंदर उनको दे देना। अगर चीटिंग करोगे, नहीं दोगे, लापरवाही करोगे तो वो आपके रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर देंगे। लेकिन ये जो फैसिलिटी दी गई है, सुविधा दी गई है, कुछ केस में अवेलेबल नहीं है। जिनका सरकार के द्वारा रजिस्ट्रेशन करवाया जाता है, अधिकारी के द्वारा रजिस्ट्रेशन करवाया जाता है, कौन लोग होते हैं वो? जैसे मान लीजिए सर्च सीजर के केस में अब जाते हैं ना कि कोई धरपकड़ हो जाती है तो वहां पर जाकर उसका पहले तिलक किया जाता है, टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन दिया जाता है, फिर उसको फॉर्मल रजिस्ट्रेशन दिया जाता है। तो वैसे मामले के अंदर यह सुविधा आपकी लागू नहीं होगी और ना ही टीडीएस डिडक्टर और टीसीएस कलेक्टर पर यह सुविधा लागू होती है। उसके बाद में रूल नंबर 12 के अंदर एक छोटा सा बदलाव किया गया है। मुझे नहीं लगता कि एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं। पुराने समय में क्या होता था कि जो टीसीएस वाले लोग होते हैं, आप जानते हैं कि जो ई कॉमर्स ऑपरेटर्स होते हैं वो टीसीएस कलेक्ट करके चलते हैं जी, और उनके जो बायर्स हैं, जो जुड़े हुए लोग होते हैं, बेसिकली जो डीलर्स हैं इनके साथ में, वो अलग-अलग स्टेट से ताल्लुकात रख के चलते हैं, लगभग हर एक स्टेट से ताल्लुकात रख के चलते हैं। तो टीसीएस कलेक्टर को, यानी कि जो फ्लिपकार्ट एटसेट्रा हैं, इनको उन तमाम स्टेट के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना होता था जहां पर इनसे जुड़े हुए लोग बैठे हुए हैं। लेकिन रजिस्ट्रेशन लेने की एक बड़ी जरूरी रिक्वायरमेंट होती है कि आपका वहां पर एक प्रीमिसेस होना चाहिए। तो फ्लिपकार्ट के सामने बड़ी चुनौती थी कि उसे हर स्टेट के अंदर अपना एक ऑफिस खोलना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन लेने के लिए एज टीसीएस कलेक्टर। तो पुराने समय के अंदर ही इसका सोल्यूशन निकाल दिया गया था और बोला गया था कि टीसीएस कलेक्टर के रूप में रजिस्ट्रेशन जिस स्टेट में आप ले रहे हैं उस स्टेट में आपका प्रीमिसेस या ऑफिस होना जरूरी नहीं है। ये पुरानी ही बातें हैं। अब क्या कर दिया गया है कि इस तरह की सुविधा को टीडीएस डिडक्टर के केस में भी लागू कर दिया गया है। तो क्रक्स ये निकल के आता है फाइनली कि चाहे आप टीडीएस डिडक्टर हैं, चाहे आप टीसीएस कलेक्टर हैं, आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा टीडीएस डिडक्टर और कलेक्टर के रूप में, जो कि सेक्शन 24 में मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन होता है, वो आपको अवेलेबल, अवेलेबल करा दिया जाएगा उस स्टेट के लिए भी जहां पर आपका प्रैक्टिकली कोई ऑफिस या प्रेमिसेस नहीं है, उसके बिना भी आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा। ठीक है जी। उसके बाद आता है आपका रूल नंबर 21 ए के अंदर कुछ बात करी जाती है। पहले मैं इसकी बैकग्राउंड आपको छोटी सी बताता हूं और उसके बाद मेन मुद्दे की बात पर आता हूं।
नॉर्मली जब हम एक फ्रेश रजिस्ट्रेशन लेते हैं तो क्या-क्या होता है। मान लीजिए यहां पर मैंने अपनी लिमिट क्रॉस कर दी, 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख या मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन कैटेगरी में मैं आ गया। इसके 30 डेज के अंदर अंदर मुझे रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना होता है। उसके बाद फिर मुझे यहां पर रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ग्रांट कर दिया जाता है। इनवॉइस के चैप्टर में हम लोग पढ़ते हैं रिवाइज्ड इनवॉइस का कॉन्सेप्ट। ठीक है सर जी, तो हमें यह भी पता है कि ये जो प्री आरसी पीरियड था इसके अंदर हम सप्लाई तो कर सकते हैं, जब तक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मेरे हाथ में नहीं था मैं सप्लाई तो कर सकता हूं, लेकिन टैक्स इनवॉइस इश्यू नहीं कर सकता था। और रिटर्न भी फाइलिंग की बात नहीं होगी क्योंकि मेरे पास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है, मेरे पास जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है। तो फिर क्या करते थे, जैसे ही आपके पास आरसी आती थी तो आप एक महीने के अंदर अंदर अपने इस प्री आरसी पीरियड के लिए अपने रजिस्टर्ड कस्टमर को एक रिवाइज्ड इनवॉइस दे सकते थे। यहां पर चूंकि प्री आरसी पीरियड में टैक्स इनवॉइस नहीं दिया जा सकता था तो उसके लिए कंसोलिडेट करके आप अपना रिवाइज्ड इनवॉइस इश्यू कर सकते हो एक महीने के अंदर अंदर for the pre RC period. साथ में सेक्शन 40 आता है जो फर्स्ट रिटर्न की बात करता है कि आपका जो प्री आरसी पीरियड था आप उसकी रिटर्न भी सबमिट करोगे। साथ में सेक्शन 18 सब सेक्शन 1 क्लॉज ए जो आईटीसी चैप्टर में आता है उसमें लिखा हुआ है कि अगर कोई बंदा टाइमली रजिस्ट्रेशन करवा लेता है, 30 डेज के अंदर करवा लेता है, तो उसका जो बचा कुचा आईटीसी था पीछे वाला वो भी अपनी किताबों में वो ले सकता है। और सेक्शन 22 के मुताबिक टाइमली रजिस्ट्रेशन करवाने पर कोई किसी प्रकार की पेनल्टी भी आपको नहीं लगाई जाएगी। अब इस बात को देखते हैं कुछ ऐसे करके कि मान लीजिए आपका रजिस्ट्रेशन तो पहले से था ही था, ठीक है, यहां पर क्या हुआ, ये आपका हुआ है नया रजिस्ट्रेशन, तो उस केस में सारी बातें करी गई, न्यू बर्थ, नया जन्म हुआ था यहां पर, तो उस केस में ये सारी चीजें फॉलो करनी पड़ी। अब क्या हो रहा है यहां पर, यहां पर एक ऐसी सिचुएशन अराइज हो रही है कि मान लीजिए आपने स्वयं अपने जो एग्जिस्टिंग रजिस्ट्रेशन था उसे कैंसिल कराने की अर्जी सरकार को दे दी, या सरकारी अधिकारी ने सुओ मोटो आपके रजिस्ट्रेशन को कैंसिल करने का प्रस्ताव रखा। हम अच्छे से जानते हैं आज की डेट में डायरेक्ट कैंसिल नहीं हो सकता, फॉर द टाइम बीइंग आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सस्पेंड रहेगा, इस पीरियड के अंदर वो सस्पेंड रहेगा। जब सस्पेंशन का पीरियड चल रहा होगा तो ऑब्वियस सी बात है आपका स्टेटस तो नॉन टैक्सेबल पर्सन का रहेगा। साथ में आप सप्लाई तो कर सकते हो पर टैक्स इनवॉइस नहीं दे सकते, ना ही कोई रिटर्न फाइल कर सकते हो। यानी कि इसकी बातें कुछ ऐसी हो रही हैं जैसे कि प्री आरसी पीरियड के अंदर चीजें निकल के आती हैं।
यहां पर सप्लाई तो कर सकते हो पर टैक्स इनवॉइस आप नहीं दे सकते, ना ही कोई रिटर्न फाइलिंग की बात की जाएगी। आगे चलकर दो बातें हो सकती हैं। फाइनली जब सारी इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन पूरी हो जाती है तो इनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। फर्ज कीजिए कि इनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं होता है और यानी कि जो सस्पेंशन ऑर्डर था वो विड्रॉ हो गया और रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ ही नहीं। जब कैंसिल नहीं हुआ तो दिक्कतें क्या आएंगी? आपने यह सप्लाई तो इश्यू करी थी लेकिन टैक्स इनवॉइस नहीं दिया था, तो क्या अब आप अपना रजिस्ट्रेशन बहाल होने के बाद एक रिवाइज्ड टैक्स इनवॉइस दे सकते हो या नहीं? The answer is yes. क्या इस पीरियड की रिटर्न भर सकते हो? The answer is yes. वही सारे नॉर्मल काम आप कर सकते हो जैसे कि आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन के साथ में करते थे। तो फ्रेश रजिस्ट्रेशन लेना या फिर रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन के लिए डाला कि भैया खत्म करो इसे, लेकिन वो पुनर्जीवित हो गया, खत्म नहीं हुआ, उसको होश आ गया और वो कंटिन्यू चल पड़ा। तो इसको भी, इस घटना को आप ऐसे देखिएगा जैसे कि आपका यहां पर फ्रेश रजिस्ट्रेशन ही हुआ है और उसी के मुताबिक चीजों को हैंडल किया जाएगा। तो जो प्री आरसी पीरियड है it is equivalent to your suspension period, और उसके बाद फिर सारी चीजें, और जहां पर यहां रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नया मिला था और यहां पर आपका जो कैंसिल कराने जा रहे थे वो कैंसिल नहीं हुआ, तो वो भी एक नए रजिस्ट्रेशन के समान ही एक तरह से ट्रीट किया गया है और अकॉर्डिंगली सारी बातें करी गई हैं मालिक। उसके बाद में छोटी मोटी बातें हैं जो कि ध्यान में रखनी जरूरी नहीं है, जैसे कि जो ओइडार कॉन्सेप्ट आता है, अभी देख रहे थे कि उसका स्पेशल जो जीएसटी पेमेंट सिस्टम था उसकी अब जरूरत नहीं रह गई है, नॉर्मल तरीके से जीएसटी का पेमेंट करेगा। ओइडार वाले जो एनटीटी में बैठकर टीटी में एक अनरजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई कर रहे हैं, उन व्यक्तियों को अपनी एनुअल रिटर्न जीएसटीआर 9 फाइल करने की जरूरत नहीं है, उनको जीएसटीआर 9 सी भी फाइल करने की जरूरत नहीं है, इससे उनको एग्जम्पशन दे दी गई है। रूल नंबर 66 आता है, इसमें नाममात्र का चेंज था, चेंज कुछ नहीं, बस बेसिकली कुछ एक शब्द सुधार था और कुछ नहीं है। आप इसे ना भी देखें तो काम चल जाएगा। उसके बाद में आगे आता है जीएसटीआर 3B। जैसे कि आप जानते हैं आज की डेट में जीएसटीआर 3B फाइल किया जा रहा है। देखो मालिक, जो आपका जीएसटीआर 1 है, क्या इसको आप रिटर्न बुला सकते हो? कॉमन लैंग्वेज में रिटर्न बुला देते हैं, लेकिन ये रिटर्न है नहीं। फिर क्या है ये? ये एक प्रकार का स्टेटमेंट है।
स्टेटमेंट ऑफ आउटवर्ड सप्लाई, जो आपका जीएसटीआर 2 है, क्या ये रिटर्न कही जाएगी? नहीं, ये रिटर्न नहीं है, ये भी आपका स्टेटमेंट ऑफ इनवर्ड सप्लाई कहा जाता है। अब जीएसटीआर 3 तो एज ऑफ now जा नहीं रहा है, जिसे कि हम रिटर्न बुलाया करते थे और बुलाते हैं और बुलाते ही रहेंगे, ये रिटर्न बुलाया जाएगा। आजकल जा रहा है आपका जीएसटीआर 3B। तो इस जीएसटीआर 3B को हम लोग रिटर्न के नाम से बुलाएं या स्टेटमेंट के नाम से बुलाएं। अगर मैं आज इसे स्टेटमेंट के नाम से बुलाता हूं तो इसका मतलब यह हो गया कि जितने पीरियड के लिए आप भरते आ रहे हैं जीएसटीआर 3B, जिस दिन जीएसटीआर 3 लॉन्च हो जाएगा उस दिन इस पूरे पीरियड का जिसके लिए जीएसटीआर 3 भी भरा है उसके लिए आपको जीएसटीआर 3 भी 3 भी भरना पड़ेगा। अगर ये जीएसटीआर 3B को हम स्टेटमेंट मानते हैं तो, क्योंकि भैया रिटर्न भी जानी जरूरी है, रिटर्न तो मैंडेटरी है, आपकी जानी ही है। अगर ऐसा कब होगा, अगर मैं इसे मानता हूं एक स्टेटमेंट, तो भविष्य में जिस पीरियड के लिए आपने, I repeat whole the wordings, आज जीएसटीआर 3B आप दे रहे हो और मान लीजिए यहां पर आपका जीएसटीआर 3 लॉन्च हो जाता है। अगर मैं इसको मान के चलता हूं कि ये आज एक स्टेटमेंट का नाम दिया जा रहा है, तो इसका मतलब इस पीरियड की रिटर्न तो कोई गई ही नहीं। तो that's why जिस दिन जीएसटीआर 3 लॉन्च होगा आपको इस पीरियड के लिए भी जीएसटीआर 3 भरना पड़ जाएगा, जो कि बहुत ही ज्यादा गलत हो जाएगा। इसलिए कहा गया, झगड़ा ना डालते हुए कहा गया कि भैया जो जीएसटीआर 3B है ये एक रिटर्न ही है और इसको रिटर्न के इक्विवेलेंट ही माना जाएगा। मीनिंग देयर बाय कि अगर मैंने जीएसटीआर 3B भर दिया है तो अब इस पीरियड के लिए मुझे कोई जीएसटीआर 3 भरने की आवश्यकता नहीं है। That mean कि जब जीएसटीआर 3 आएगा तो वो प्रोस्पेक्टिवली आएगा, रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं आएगा। ये यहां समझाने की बात कही गई। तो जीएसटीआर 3 भी एक, इवन हम तो रिटर्न ही बोलते आए हैं, रिटर्न ही समझते हैं, लेकिन टेक्निकल लोचा पड़ जाता है तो वहां बताया गया shall be treated as return. ये हमारी बात यहां पर हो जाती है। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन हो गया, रिटर्न हो गया, और रिफंड चैप्टर पर हम आते हैं, जो इस के अंदर मैंने कवर किए हैं चैप्टर्स, उनसे जुड़ी हुई मैं आपसे बात कर रहा हूं। ये जो मेरा रिफंड का चैप्टर है इसमें भी बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं किए गए हैं। कई जगहों पर लिखा था word payment advice, now payment advice replaced with payment order, तो ज्यादा कोई भारी भरकम चेंज नहीं है। दूसरी बात ये कि जो ड्यूटी फ्री शॉप्स होती हैं, आप जानते हैं एयरपोर्ट पर, इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ये होती हैं, और जब ये कोई सामान एक टूरिस्ट को बेचती हैं फॉरेन करेंसी के अगेंस्ट में, तो यहां पर जीएसटी की कोई बात नहीं करी जाती है, विदाउट चार्जिंग जीएसटी ये काम करके चलते हैं।
सवाल यह उठता है, जरा यहां पर फोकस बनाइएगा कि जब एक सप्लायर आदमी ड्यूटी फ्री शॉप के लिए सप्लाई करेगा तो ये पीछे से टैक्स लगना, क्योंकि आगे तो टैक्स है नहीं, तो पीछे टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा? तो कह रहे कि नहीं लगेगा, पर उसका मैकेनिज्म कुछ ऐसा बनाया कि पहले टैक्स भर दीजिए, उसके बाद आप इसका रिफंड क्लेम कर सकते हैं। क्योंकि मैं आगे से टैक्स नहीं ले रहा हूं तो मेरे पर पीछे से भी टैक्स का बर्डन नहीं होना चाहिए, तो पीछे भी टैक्स नहीं है। लेकिन इनडायरेक्ट वे में खत्म किया कि पहले आपको पे करना पड़ेगा, बाद में आप उसका रिफंड क्लेम कर सकते हो। साथ में कुछ कंडीशंस भी दे रखी हैं कि आपको ये ये कंडीशंस फॉलो करनी पड़ेंगी कि जो सप्लायर है, ये वाला जो पर्सन है, ये व्यक्ति एक रजिस्टर्ड व्यक्ति होना चाहिए, फॉर्मल तरीके से यहां पर एक टैक्स इनवॉइस इश्यू होना चाहिए जिसमें ड्यूटी फ्री शॉप की पूरी डिटेल्स अवेलेबल हो। ऐसे करके यहां पर कुछ जानकारी दी गई है। उसके बाद में एक और आया था आपका कंज्यूमर वेलफेयर फंड से संबंधित, इसे काटा मार सकते हैं, इट इज नथिंग। अमेंडमेंट थी, मैंने करवाई भी थी, बट नॉट फॉर एग्जाम, ऐसा मुझे लगता है कि यहां पर पहले कमेटी कुछ रिकमेंडेशन दिया करती थी। क्या होता है, कंज्यूमर वेलफेयर फंड का एक सर्टेन पोर्शन खर्च किया जाता है जीएसटी की अवेयरनेस के लिए पब्लिक के बीच में। तो पहले उसके लिए कमेटी बनी हुई थी जो रिकमेंड करती थी कि इतना अमाउंट खर्च किया जाना चाहिए उसके संबंध में, लेकिन उस रिकमेंडेशन वर्ड को हटाकर उन्होंने मैंडेटरीली पावर दे दी है कि कमेटी मैंडेटरीली बताएगी। मतलब एक चीज होती है कि मैं किसी चीज को रिकमेंड करूं, सुझाव दूं कि भाई ऐसा काम हो जाना चाहिए। अब कह रहे हैं सुझाव की जगह नहीं, आप सीधा ऑर्डर दीजिए, सुझाव नहीं, सीधा ऑर्डर दीजिए आप कि आप ये काम करेंगे, इतना पैसा इस अवेयरनेस के लिए खर्च किया जाएगा। उसके बाद में फिर बात आती है थोड़ी सी जो हमारे स्पेशलाइज्ड एजेंसीज होती हैं, एम्बेसी, यूनाइटेड नेशंस एटसेट्रा, ये जो लोग होते हैं, इनके संबंध में हम पहले से क्या बात जानते हैं। जब हम अपनी एग्जम्पशंस पढ़ रहे थे, सर्विस एग्जम्पशंस पढ़ रहे थे with respect to services exemption chapter में, तो वहां जानते हैं कि अगर यहां से ये कोई सर्विस लेती हैं, ये यूआईएन होल्डर होते हैं लोग, अगर ये इंडिया से ही कोई सर्विस लेते हैं, मैंने एग्जांपल दिया था एयरटेल का, तो पहले जीएसटी पे करना पड़ता है, बाद में रिफंड मिल जाता है। हालांकि इनकी आगे तो कोई किसी प्रकार का जीएसटी है नहीं, तो पीछे भी जीएसटी नहीं होना चाहिए। तो इंडिया से अगर कोई सर्विस लोगे तो पहले जीएसटी लगेगा, उसके बाद फिर उसका रिफंड मिल जाएगा। अगर इंडिया के बाहर से कोई सर्विस लोगे तो नोटिफिकेशन नंबर 12/2017 स्ट्रेट फॉरवर्ड उसको एग्जेम्प्ट कर देती है। यानी कि सर्विस चाहे देसी लें या विदेशी लें, जीएसटी नहीं लगेगा फाइनली। उसके बाद अगर गुड्स की बात करी जाए, इंडिया से गुड्स लोगे तो पहले जीएसटी देना पड़ेगा, बाद में फिर उसका रिफंड मिल जाएगा। लेकिन अगर कोई गुड्स इंडिया के बाहर से लिया है तो वहां पर इंपोर्ट ड्यूटी के साथ साथ आईजीएसटी का भी पेमेंट करवाया जाता है। किसको करवाया जाता है सर जी? पेमेंट करवाया जाता है टू टू कस्टम डिपार्टमेंट को वहां पर पेमेंट हो जाता है। तो उसके लिए बोल रहे हैं कि जो पैसा वहां दिया गया है उसका रिफंड यहां पर करवा दिया जाएगा। इस प्रकार की क्लैरिफिकेशन यहां पर दी गई है। कुल मिलाकर नटशेल में बात यह है कि जो एम्बेसी, यूनाइटेड नेशंस एटसेट्रा, ये जो भी गुड्स या सर्विसेज लेंगे देश से या विदेश से, फाइनली इनके ऊपर जीएसटी का लोड नहीं आएगा। इस प्रकार की बातें यहां पर कर दी गई हैं। तो ये थी आपके इन पांच छह चैप्टर से जुड़ी हुई अमेंडमेंट जिनको मैंने एक बार आपको फिर से बताया। इसके बाद बता दूं मैं आपको, हाँ सर जी हमें नाम तो बताई दो। आ, नाम है इसका असेसमेंट का टॉपिक होगा, एक आपका एडवांस रूलिंग का टॉपिक आएगा, एक ऑडिट इन्वेस्टिगेशन का, डिमांड रिकवरी का, पेनल्टीज का, अपील का, ई वे बिल का और ओइडार की जो आपकी सर्विसेज आती हैं, ये टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं। बहुत ही शानदार और प्रोसीजरल पार्ट है और अगर पढ़ने के बाद एक आह और एक वाह ना निकले तो कहिएगा, और निकल आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। इसमें जो अमेंडमेंट्स आपकी आई हैं, बहुत ज्यादा अमेंडमेंट नहीं थी इस बार, और तो मैं बता दूं फिर भी जो छोटी छोटी अमेंडमेंट्स हैं वो तीन चैप्टर्स को अफेक्ट करती हैं अमेंडमेंट। एक डिमांड रिकवरी के चैप्टर को अफेक्ट करेगी, एक आपके जो अपील का चैप्टर है उसे, एंड एक जो ई वे बिल का चैप्टर है, यानी कि तीन हो गए, demand recovery, appeal and e way bill. इन तीनों चैप्टर्स में इक्का दुक्का कोई छोटी मोटी अमेंडमेंट्स आई है, उसको मैं पहले बता दूं, उसके बाद फिर आपका वीडियो कंटिन्यू होगा, ठीक है। तो पहले बात करते हैं डिमांड एंड रिकवरी चैप्टर के अंदर आकर मालिक, ये देखो जरा यहां पर आकर, तो जैसे ये हमारा फॉर्मल डायग्राम होता है और हम अच्छे से जानते हैं कि भाई सबसे पहले ये यहाँ पर ये शोकोज नोटिस की बात कर रहे हैं, उसके बाद में फिर डिमांड ऑर्डर आपका आता है एंड उसके बाद फिर अपील वगैरह की बात करी जाती है। लेकिन शोकॉज नोटिस इशू करने से पहले एक ऑफर दिया जाता है, ऑफर वन और ऑफर वन, इसको बोनाफाइड और मेलाफाइड दोनों को शोकॉज नोटिस से पहले ऑफर दिए जाते हैं कि भाई आप चाहो तो अपने ड्यूज का पेमेंट कर सकते हो, गवर्नमेंट की तरफ से ऑफर दिया जाता है, एक ओपन और ऑफर है यहां पर। अब इस ऑफर को बेसिकली पहले क्या था, ये चॉइस थी, समझना बात की लचक को समझना, ये चॉइस थी पहले असेसी की। लॉ मेकर ने लॉ बना दिया कि आपको असेसी टैक्स पेयर आपको ऑफर है, आप चाहो तो नोटिस से पहले अपने ड्यूज का अपनी मर्जी से आके भुगतान कर दीजिएगा। अगर ऐसा कर देते हो तो फिर अधिकारी आपके लिए शोकॉज नोटिस इशू नहीं करेगा।
ठीक है, अब क्या किया है, अब ये बॉल इसके साथ साथ अधिकारी के पाले में भी डाल दी है। अधिकारी को बोल दिया गया है कि हे अधिकारी, आप शोकॉज नोटिस इश्यू करने से पहले एक चिट्ठी लिखेंगे टैक्स पेयर को कि तेरा इतना टैक्स, इंटरेस्ट और पेनल्टी ये सब बनता है और तू आकर इसका वॉलंटरी पेमेंट कर दे, अपनी मर्जी से आके पेमेंट तू कर दे, मैं तुझे नोटिस इश्यू नहीं करूंगा। बात के लचक को समझिए। पहले अधिकारी इन्वॉल्व नहीं था, यही इन्वॉल्व था कि आपको एक्शन लेना है कि आप वॉलंटरीली जाके पे कर दीजिए। अब क्या कह रहे हैं कि ये तो कभी भी कर सकता वॉलंटरीली पे जाकर शोकॉज नोटिस से पहले। इन एडिशन टू दिस अधिकारी को भी बोल दिया गया है कि तुम नोटिस से पहले एक चिट्ठी दोगे टैक्स पेयर को कि इतना इंटरेस्ट, इतना टैक्स और इतनी पेनल्टीज बनती है और आकर पेमेंट कर दीजिएगा। अगर टैक्स पेयर पूरा पेमेंट एज इट इज कर देता है तो बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर उसको लगता है कि नहीं इतना पेमेंट नहीं बनता, कुछ कम बनता है, वो पार्शियल पेमेंट करता है या पेमेंट नहीं करता है, या उसका कोई और सबमिशन है कि भाई साहब ये क्या तरीका, मेरा तो कोई ड्यूज बनता ही नहीं है, कोई और किसी प्रकार की सबमिशन है, तो फिर उसी चिट्ठी के जवाब में एक चिट्ठी देगा टैक्स पेयर डिपार्टमेंट के अधिकारी को। और इस चिट्ठी का जो नाम बताया गया है वो है, अ, फॉर्म जीएसटी डीआरसी 01A, यानी कैसे मान के चलिएगा कि जो फॉर्म है डीआरसी, अ, 1A, इस फॉर्म के दो पार्ट हैं, पार्ट नंबर ए और एक है इसका यहां पर पार्ट नंबर बी। इसके दो हिस्से होते हैं, ठीक है। पहला हिस्सा, अ, जीएसटी जो ऑफिसर है वो इस्तेमाल करता है और दूसरे हिस्से को, अ, जो टैक्स पेयर है वो इस्तेमाल करेगा अगर उसे अपनी कोई किसी प्रकार की सबमिशन देनी है तो, यानी कि अगर लाइक वो पार्शियल पेमेंट कर रहा है तो बताना है, या फिर कोई और किसी प्रकार की सबमिशन है तो वो पार्ट बी का इस्तेमाल करेगा। फॉर्म वही रहेगा डीआरसी 1A। तो ये दो पैराग्राफ यहां पर ऐड कर दिए गए। क्या बोला गया भला? The proper officer shall before service of notice to the person chargeable with tax, interest and penalty shall penalty under, under section 73(1 यानी बोनाफाइड केस और 74(2 यानी malafide case as the case में भी shall communicate, shall word, shall communicate the details of any tax, interest and penalty as ascertained by the officer before service of show cause notice in part A और फॉर्म नंबर डीआरसी 1A।
उसके बाद आगे बात करते हैं, ये और ऐड किया गया, where the person referred to in sub rule one A has made partial payment, मतलब पूरा पेमेंट नहीं करता है, पार्शियल करता है तो ऑब्वियस सी बात है उसकी सपोर्ट में कहने के लिए उसके पास कुछ ना कुछ तो होगा, राइट। पार्शियल पेमेंट करता है या फिर उसकी कोई और किसी प्रकार की सबमिशन है, कोई बात अपनी रखनी है, तो इसी फॉर्म के पार्ट बी के माध्यम से वो अपनी बात रख सकता है। Of the amount communicated to him or desires to file any submission against the proposed liability, he may make such a submission in part B of the same form DRC 1A. Is it okay? I repeat, incorrect. This is the most important. पहले वॉलंटरी पेमेंट का ऑप्शन इसके पास में था, ऑप्शन आज भी इसके पास में है, लेकिन इस चीज को और एक्टिव बनाने के लिए अधिकारी को इंस्ट्रक्शन दे दी गई कि आपको चिट्ठी देनी ही देनी है डीआरसी 1 के अंदर अपने उस टैक्स पेयर को before issuance of show cause notice, ठीक है। <clears throat> उसके बाद अपील चैप्टर के अंदर भी एक छोटा सा बदलाव किया गया है। ये डायग्राम बहुत ही शानदार है, मैं आपको बता दूं, पूरा चैप्टर आपका समा जाता है इन दो पेजेस के अंदर, तीन तीन पेजेस के अंदर। पूरा अपील का चैप्टर ओनली थ्री पेजेस में है, ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट। इसमें जो सेक्शन 120 है non filing of departmental appeal, उसके अंदर बदलाव है। यहां पर जो लिमिट हुआ करती थी एक आपकी ये बीस लाख की लिमिट होती थी अपीलेट ट्रिब्यूनल के अगेंस्ट में, और 50 लाख की हाई कोर्ट के संबंध में, और 100 लाख की होती थी आपके सुप्रीम कोर्ट के संबंध में। तो 100 हो गया 200, 50 हो गया 100, और 20 क्या 40 करें, 40 बड़ा ऑड सी फिगर लग रही थी, सीधा 50 कर दिया। तो 50, 100 एंड 200। पुराना क्या था भूल जाओ, नया याद रखो, 50 उसका डबल 100 और उसका डबल 200, ऐसे करके यहां पर बात कर ली गई है। तो आपकी ये non filing of departmental appeal की जो लिमिट्स हैं वो चेंज हो गई हैं। उसके बाद ई वे बिल के अंदर तीन पॉइंट्स हैं अमेंडमेंट के, ठीक है, तीन पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट इसमें क्या आके बोलता है मैं आपको बताऊं। देखो साहब, <clears throat> जैसा कि आप भली भांति जानते हैं इसमें आके जी कि जो हमारा नॉर्मल कार्गो होता है उसके लिए ई वे बिल की जो वैलिडिटी है वो एक दिन की होती है, एम आई राइट? जो ओवर डायमेंशनल कार्गो होता है उसके लिए लिमिट होती है कितनी, क्या बोला मैंने, 20 किलोमीटर बोला? नहीं नहीं नहीं, सुनो मेरी बात फिर से बोलता हूं। जो मेरा नॉर्मल कार्गो होता है उसके लिए 100 किलोमीटर पर डे, मतलब उसकी जो वैलिडिटी है वो आ, एक दिन के लिए 100 किलोमीटर, मतलब ये कि लेट सपोज अगर 330 किलोमीटर की यात्रा करनी है तो ई वे बिल कितने दिनों तक वैलिड रहेगा, 100 किलोमीटर पर डे और पार्ट देयर ऑफ, ऐसे उसको पढ़ा जाता है। तो 330 किलोमीटर में तीन लॉट तो हंड्रेड हंड्रेड के बन गए, चौथा अधूरा था तो चौथे को भी पूरा मान लिया जाएगा, यानी कि फोर फोर डेज का यहां पर आपको समय मिल जाएगा ई वे बिल की वैलिडिटी के लिए। जैसे मान लीजिए अगर आपका ई वे बिल यहां 25/1 को जनरेट किया गया था तो 25 से 26, 27, 28 और 29, जब तक घड़ी में 29 की डेट दिख रही है तब तक वो आपका ई वे बिल यहां पर वैलिड रहेगा। और घड़ी में 29 की डेट दिखेगी रात को ग्यारह बजकर रात को ग्यारह बजकर उनसठ मिनट और उनसठ सेकंड तक। तो ऐसे करके होता है। दूसरा, अगर ओवर डायमेंशनल कार्गो होता है तो यहां पर जो लिमिट दी जाती है वो 20 किलोमीटर और पार्ट there of per day के हिसाब से यहां पर दी जाती है ओवर डायमेंशनल कार्गो के लिए। इसमें जो अमेंडमेंट आई है वो क्या, वो समझिए कि अगर मान लीजिए केस आपका मल्टी मॉडल का बनाया जा रहा है, किसका बन रहा है, मल्टी मोड या मल्टी मॉडल का आपका केस बनता है, और उस मल्टी मॉडल, सर जी मल्टी मॉडल मतलब जैसे मान लो ट्रक भी इस्तेमाल हो रहा है, पानी का जहाज या हवाई जहाज भी इस्तेमाल हो रहा है, रेलगाड़ी भी इस्तेमाल हो रही है, तो मल्टी मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट वहां पर इस्तेमाल किए जा रहे होते हैं, ठीक है। तो अगर मल्टी मॉडल है एंड उस मल्टी मॉडल में पानी का जहाज भी शामिल है, उस मल्टी मॉडल में पानी का जहाज भी शामिल है। अब पानी का जो जहाज होता है उसकी स्पीड बड़ी ही कम होती है, मान के चलिए अराउंड ऐसी होती है लाइक 15 से 20 नॉटिकल माइल पर आवर। अगर आप 15-20 को मैं 18 ले लूं एवरेज या 20 ले लो, 20 को अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं 1.853 से, तो क्योंकि हमें किलोमीटर में अच्छा समझ में आता है ना, तो मोटा मोटी 35-40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड होती है एक वेसल की। इतना तेज तो एक साइकिल भी चलती है, ट्रैक्टर भी दौड़ जाता है, तो ये स्पीड होती है वेसल की। तो यहां जब वेसल बीच में आ रहा है मल्टी मोड के अंदर, तो आप मुझे बताइएगा क्या यहां पर टाइम ज्यादा नहीं मिलना चाहिए? ई वे बिल की वैलिडिटी के लिए समय ज्यादा नहीं मिलना चाहिए? हाँ सर, ज्यादा मिलना चाहिए। तो कार्गो चाहे आपका नॉर्मल हो, चाहे कार्गो आपका ओवर डायमेंशनल हो, मल्टी मॉडल है और उसमें एक आपका वेसल भी आ रहा है, तो कार्गो जो मर्जी हो, लिमिट रहेगी आपकी 20 किलोमीटर और part thereof for one day. एक दिन मिलेगा 20 किलोमीटर और पार्ट there of के लिए। Is it okay my dear? Yes sir. उसी के लिए यहां पर यह अमेंडमेंट आपकी डाली गई है, तो ध्यान रखना, चाहे कार्गो ओवर डायमेंशनल हो या फिर कार्गो आपका नॉर्मल कार्गो हो, मल्टी मॉडल है, इंक्लूडिंग वेसल है। सर अगर हवाई जहाज हो तो, अगर हवाई जहाज है तो फिर वहां समय की कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिर तो वही आपका पैटर्न चलेगा कि नॉर्मल कार्गो तो इतना और ओवर डायमेंशनल तो इतना, फिर तो वही चलेगा नॉर्मल आपका। लेकिन मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अगर मल्टी मॉडल है और उसमें से आपका एक जो मोड है वो वेसल के थ्रू भी आ रहा है, तो फिर उस केस में इर्रेस्पेक्टिव ऑफ कार्गो आपको 20 की लिमिट मिलेगी, 20 किलोमीटर पर डे और पार्ट देयर ऑफ जो भी है वो वहां पे रहेगा। Is it okay my dear? हाँ सर एकदम ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पहली अमेंडमेंट तो ये इसके अंदर आ जाती है। दूसरी बात एक और निकल के आती है, भला क्या वो ये निकल के आती है साहब कि क्या ई वे बिल एक्सपायर अगर हो जाता है तो क्या उसको एक्सटेंड करवाया जा सकता है उसकी वैलिडिटी को? The answer is yes. Extend पहले भी करवाया जा सकता था, एक्सटेंड आज भी करवाया जा सकता है, पर एक छोटा सा अंतर है। अंतर क्या सर जी? अंतर यह है कि पहले पहले जब हम इसको एक्सटेंड करवाया करते थे ना मालिक, पहले जब हम इसको यहां पर एक्सटेंड करवाया करते थे तो एक्सटेंशन की एप्लीकेशन ई वे बिल की वैलिडिटी एक्सपायर होने से पहले एप्लीकेशन देनी पड़ती थी एक्सटेंशन की। मान लीजिए कोई आपका जहाज, ये ये जो पानी जो ट्रक था ये खराब हो गया, बाढ़ आ गई, भूकंप है, पलट गया, एक्सीडेंट हो गया, कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन बन जाती है और ये 31 जनवरी को आपका एक्सपायर हो रहा था, तो आप कभी भी इसकी जो वैलिडिटी उसे एक्सटेंड करवा सकते हैं, बट बिफोर एक्सपायरी ऑफ 29/1/2020। अब लेटेस्ट प्रोविजन क्या आया है कि आप इसको बढ़वा सकते हैं even after expiry of e way bill, यानी कि आप इसको ई वे बिल एक्सपायर होने के 8 घंटे के अंदर अंदर भी बढ़वा सकते हो, ऐसा प्रावधान यहां पर आ गया है। क्यों किया गया ऐसा? क्योंकि भैया जब इमरजेंसी होती है, जब इमरजेंसी घटना घटित होती है कोई, तभी तो ये ई वे बिल को एक्सटेंड कराने की जरूरत पड़ती है। तो इमरजेंसी के केस में अगर किसी के साथ कोई दुर्घटना घटित होगी तो पहले उनको संभालें या पहले ई वे बिल को एक्सटेंड कराने के लिए दौड़ें, है ना। तो इसलिए यहां पर किया गया कि ठीक है, आप चिंता मत करो, आप एक्सपायरी से पहले तो एक्सटेंशन की एप्लीकेशन डाल ही सकते हो, साथ में आप एक्सपायर होने के 8 घंटे के अंदर अंदर भी आप इसे एक्सटेंड करवा सकते हो। एंड उसके बाद में आखिरी पॉइंट और आता है कि यदि आप लगातार, तीसरी अमेंडमेंट, यदि आप नॉर्मल प्रोविजन ये पहले से ही था कि लगातार 2 रिटर्न अपनी मिस कर देते हो, मंथली या क्वार्टरली एज द केस में भी, अगर कंपोजिट डीलर हो तो क्वार्टरली और अदरवाइज मंथली, तो फिर वहां आपको हम बता देते हैं कि आप ई वे बिल आपका जनरेट नहीं हो पाएगा। अब इसमें एक चीज बढ़ा दी गई है, पहले लॉ में दे रखा था कि रेगुलर स्कीम में हो आप या फिर कॉम्पोजिशन स्कीम अंडर सेक्शन 10 वाली में हो, ये मिसिंग था जो आपकी ये पनीर वाली कंपोजिशन स्कीम है, जो बेसिकली सर्विस फोकस्ड जो आपकी ये स्कीम थी 2/2019 वाली, इसका नाम भी यहां पर जोड़ दिया गया है। यानी सिंपल अब प्रोविजन अच्छा कर दिया, ज्यादा ठीक कर दिया है, जो वो कहना चाहते थे तो ये ड्राफ्टिंग एरर होती है बेसिकली, तो उसको ठीक कर दिया। तो कहने का मतलब ये है कि आप चाहे रेगुलर स्कीम में हो, चाहे आप कंपोजिशन, चाहे गुड्स फोकस्ड वाली हो या फिर आपकी सर्विस फोकस्ड वाली हो, कोई सी भी हो, दोनों ही केस में अगर आपकी लगातार दो रिटर्न मिस हो जाती हैं तो फिर मालिक हम्म, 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 आपका ई वे बिल तैयार नहीं कराया जा सकता है। तो ये थी अमेंडमेंट आपकी। तीन अमेंडमेंट ई वे बिल के अंदर हैं, एक मल्टी मॉडल वाली, एक ही आपकी एक्सटेंशन वाली और एक आपकी ये रिटर्न वाली, और एक आपके अपील के चैप्टर में हो गई, लिमिट हो गई 50, 100 और 200, और एक आपकी डिमांड रिकवरी में हो गई before issuing show cause notice. अधिकारी डीआरसी वन ए के अंदर इंफॉर्मेशन देगा और आप फुल पेमेंट करते हो तो बहुत अच्छी बात, और अगर नहीं करते हो, कोई सबमिशन है, कुछ कहना है, मुझे कुछ कहना है, कुछ कहना है तो आप कह दीजिएगा उसी फॉर्म के पार्ट बी के अंदर, ठीक है। तो यही थे, और बाकी आप चैप्टर्स को एंजॉय कीजिएगा। Thank you so much. अब मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंदर हम फर्स्ट ऑफ ऑल किन किन चैप्टर्स को अपने कवर करने वाले हैं। बहुत ही बढ़िया तरीके से मैंने कवर किया है, आपको पसंद आएगा ऐसी मेरी उम्मीद है। तो इसमें हमारे चैप्टर्स जो कवर हुए हैं भाई साहब, एक तो है अपना इंट्रोडक्शन का, एक डेफिनेशंस का, levy of duty exemption remission abatement वाला आपका चैप्टर हो गया, कस्टम रूल्स 2017 वाला हो गया जी, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट प्रोसीजर का चैप्टर हो गया, ट्रांजिट ट्रांसशिपमेंट का चैप्टर हो गया। तो छह चैप्टर मैंने इस वीडियो के अंदर आपके लिए कवर किए हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। और इनमें अमेंडमेंट कहाँ है सर? अमेंडमेंट सिर्फ एक चैप्टर में है और एक सेक्शन में, और वो भी इतनी सी अमेंडमेंट है बस, ठीक है। आइए बात करते हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो प्रोसीजर है उस चैप्टर में आपकी अमेंडमेंट है, और अमेंडमेंट ये रही। हालांकि कस्टम्स के अंदर कस्टम एक्ट 1962 के अंदर भी चेंजेस हैं और कस्टम टैरिफ एक्ट 1975 के अंदर भी चेंजेस हैं, पर ये जो वीडियो जो आप देख रहे हैं इसमें सिर्फ एक चेंज है और वो है सेक्शन 41 के अंदर जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट प्रोसीजर से ताल्लुकात रखता है। क्या आता है सर इसके अंदर? सेक्शन 41 में जब कोई गुड्स एक्सपोर्ट हो रहा होता है तो वहां पर एक्सपोर्ट मैनिफेस्ट देना होता है पर्सन इंचार्ज को। कब देना होता है? बिफोर डिपार्चर देना होता है, जाने से पहले। इंपोर्ट मैनिफेस्ट आने से पहले और एक्सपोर्ट मैनिफेस्ट जाने से पहले देना होता है। किसको देना होता है? पर्सन इंचार्ज को। अमेंडमेंट क्या ही है? अमेंडमेंट आई कि भाई साहब पर्सन इंचार्ज के साथ साथ उसके बिहाफ पर ये वाला डॉक्यूमेंट कोई और भी दे सकता है, और other notified person, other notified person हो सकता है, जैसे कस्टम हाउस एजेंट यानी कि जो कस्टम ब्रोकर होता है वो भी ये डॉक्यूमेंट दे सकता है। बस यही एक छोटी सी अमेंडमेंट यहां पर आपके लिए बताई गई है, ठीक है ना मालिक। और घर पे रहिएगा और अच्छे से रहिएगा, अपना और परिवारजनों का ध्यान रखिएगा और तो आपके ये जो मई 2020 कह लो या अब तो आपके जुलाई अगस्त में एग्जाम चले गए, तो उनके लिए बस यही एक छोटी सी अमेंडमेंट थी जो मैंने कवर कर दी है। बाकी पूरे वीडियो के अंदर कोई और चेंज नहीं है, एज इट इज आपके लिए एप्लीकेबल है मई 2020 एग्जाम के लिए भी। मैं बेस एग्जाम में 2020 था तो मैं वही बोल के चलूंगा, अब चाहे वो जुलाई में हो रहा है या अगस्त में हो रहा है, ठीक है जी। तो चलो मालिक, आ, बस इतना ही था, बाकी आप वीडियो का आनंद लें और भगवान आपका भला करेगा और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हमेशा हमेशा हैं, ठीक है जी। तो आइए मैं आपसे बात कर लेता हूं। इसमें चेंज आया है ड्यूटी ड्रॉबैक के चैप्टर में भी एक बात कही गई है, कुछ एक आइडेंटिटी से संबंध में एक सेक्शन आया है 99 बी करके, और कस्टम टैरिफ एक्ट के अंदर भी सेक्शन 9 और 9 सी के अंदर बदलाव किए गए हैं और ये फाइनेंस एक्ट 2019 के दिन है। तो आइए मैं बात कर लेता हूं आपसे यहां पर आकर मालिक, आ, कुछ इस प्रकार से है। अगर पहले यहां पर देखें section 9 types of duties chapter के अंदर आपकी बातें की जाती हैं। CVD on subsidised article section 9 आता है, इसके अंदर क्या बदलाव किया गया है। जैसे कि आप पहले जानते थे जो सेक्शन 9 ए की एंटी डंपिंग ड्यूटी हुआ करती थी उसके अंदर एक प्रोविजन था कि अगर कोई व्यक्ति एंटी डंपिंग ड्यूटी से बचने के लिए कुछ ऐसी हरकतें करता है, कैसी भला, कि वो गुड्स का डिस्क्रिप्शन चेंज कर देता है। लेकर आया था कंप्यूटर लेकिन उसे अनअसेंबल्ड फॉर्म में दिखा रहा है कि मैं माउस लाया, सीपीयू लाया, ऐसे वैसे, गुड्स का डिस्क्रिप्शन चेंज कर देता है, या फिर कंट्री ऑफ ओरिजिन चेंज कर देता है। लाया था चाइना से, दिखा कहीं और से रहा कि मैं नीदरलैंड से लेकर आया हूं, पहले चाइना से नीदरलैंड बिलिंग करा दी, फिर नीदरलैंड से इंडिया के लेकर आ दी, ऐसे घुमाने का प्रयास कर रहा है। जब भी एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती है तो वो प्रोडक्ट और कंट्री स्पेसिफिक लगती है। प्रोडक्ट को बेस बनाकर कि ये वाला प्रोडक्ट इस कंट्री से आएगा तो एंटी डंपिंग ड्यूटी लगेगी। तो जो एंटी डंपिंग ड्यूटी लगने के एलिमेंट हैं उन्हीं को डाइल्यूट करने का प्रयास कर रहा है बंदा, या तो गुड्स का डिस्क्रिप्शन चेंज कर रहा है या कंट्री चेंज कर रहा है। तो सेक्शन नाइन डबल ए में पहले से ही प्रोविजन था कि अगर चीटिंग करने का प्रयास किया तो हम इस हालत में भी ऐसे चीटर के ऊपर भी एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाएंगे। सेम प्रोविजन कॉपी पेस्ट करके रख दिया गया है सेक्शन 9 के अंदर भी, सीवीडी ऑन सब्सिडाइज्ड आर्टिकल।
ये भी आपकी प्रोडक्ट स्पेसिफिक और कंट्री स्पेसिफिक करके लगाई जाती है, ठीक है। यह सब बिल्कुल ठीक बात है। तो यहां पर भी लोग इस ड्यूटी से बचने के लिए भला क्या करते हैं, वो या तो गुड्स का डिस्क्रिप्शन चेंज करेंगे, है ना, या फिर वो जो कंट्री ऑफ ओरिजिन होता है उसे चेंज करेंगे। अगर इनमें से एक भी एलिमेंट मान लो चेंज हो गया तो सीवीडी ऑन सब्सिडाइज्ड आर्टिकल नहीं लगाई जाएगी। तो इससे बचने के लोग ऐसा काम करके चलते हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा कि जो ऐसे चीटर लोग हैं जो इस तरह की हरकतें करके बचने का प्रयास कर रहे हैं सेक्शन 9 की ड्यूटी से, तो हम उनको बचने नहीं देंगे, हम उनके ऊपर ये वाली ड्यूटी लगाकर चलेंगे। यानी कि वही सेम प्रोविजन जो एंटी डंपिंग ड्यूटी के अंदर था वो यहां पे लाके रखवा दिया गया है। सेक्शन 9 सी के अंदर एक छोटा सा प्रोविजन नाम मात्र का, ना भी पढ़ो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ड्यूटी अंडर सेक्शन 9 जो CVD on subsidised article, anti dumping duty, एक नया नाम और जुड़ गया है, सेफगार्ड ड्यूटी। इनके लिए कोई ऑर्डर वगैरह पास कर दिया गया है तो आप उसकी अपील लेकर जाओगे अपलेट ट्रिब्यूनल के पास में। तो पहले सिर्फ ये दो ही नाम थे कि इनके अगेंस्ट कोई ऑर्डर है, एक नाम और जोड़ दिया गया है, तो नाम मात्र की अमेंडमेंट है, दैट कैन बी इग्नोर्ड, आप चाहो तो इग्नोर भी कर सकते हो। ड्यूटी ड्रॉबैक चैप्टर के अंदर एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन डाली गई है। जैसे मान लीजिए आपने इंडिया के बाहर टेन थाउजेंड के एफओबी वैल्यू का गुड्स एक्सपोर्ट कर दिया, लेकिन पूरा का पूरा दस हजार इंडिया में एज ए कंसिडरेशन नहीं आ पाता। विदेशी जो बैंक होते हैं वो अपने कुछ चार्जेस इसमें से काट लेते हैं। मान लीजिए हंड्रेड डॉलर के चार्जेस काट लिए जाते हैं, इंडिया में रिसीव होते हैं मात्र नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। क्वेश्चन ये निकल के आता है कि इस दशा में जो भी हमारे एक्सपोर्ट के बेनिफिट्स होते हैं, जो बेसिकली एफओबी वैल्यू पर ही कैलकुलेट किए जाते हैं, उन बेनिफिट्स को कौन सी वाली वैल्यू पर कैलकुलेट करें? जो हमारी एफओबी थी टेन थाउजेंड या फिर जो हमारी रियलाइज्ड एफओबी है नौ हजार नौ सौ, किसके ऊपर काउंट करें? तो इसी के लिए क्लैरिफिकेशन ये है कि यहां इस मामले के अंदर जो हमारे एक्सपोर्ट बेनिफिट के लिए जो एफओबी कंसिडर की जाएगी वो टेन थाउजेंड डॉलर ही रहेगी, यानी कि जो फॉरेन बैंक के चार्जेस कुछ डिडक्ट हो गए हैं तो उनको इग्नोर कर दिया जाएगा। हां, अगर नॉर्मल कोर्स में ऐसा होता, मतलब मैं बैंक चार्ज की बात नहीं कर रहा, नॉर्मल कोर्स में ऐसा होता कि टेन थाउजेंड का माल आपने एक्सपोर्ट किया, आते सिर्फ सिक्स थाउजेंड ही हैं, तो फिर आपको सिक्स थाउजेंड पर आपके रियलाइज्ड एफओबी पर आपके जो इंसेंटिव्स होते हैं, जो बेनिफिट होते हैं, जैसे फॉरेन ट्रेड पॉलिसी मिलते हैं, सी इस मी इस, वो सब आपको रियलाइज्ड एफओबी पर मिलेंगे, बिकॉज जो भी इन दोनों में कम होता है उसके ऊपर ये बेनिफिट्स आपको दिए जाते हैं। लेकिन अगर वो फॉरेन बैंक चार्जेस हैं तो उनको इग्नोर किया जाएगा, ऐसे मानो जैसे है ही नहीं, थे ही नहीं ये, और पूरे के पूरे टेन थाउजेंड पर आपको इसका जो बेनिफिट है वो कैलकुलेट करके दिया जाएगा, जो भी आपके एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स बेनिफिट्स बनते हैं वो। लेकिन ध्यान रखिएगा, आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि आपकी एफओबी वाकई में टेन थाउजेंड ही थी, क्योंकि प्रैक्टिकली रियलाइज हो रहे होंगे नौ हजार नौ सौ रुपए। Then you will have to prove कि भाई साहब नौ हजार नौ सौ नहीं, मेरी एफओबी टेन थाउजेंड की थी। उसके लिए आपको इनवॉइस वगैरह देना पड़ेगा और यह भी साबित करना पड़ेगा कि जो कम आपको मिली है एफओबी वो किस कारण से कम मिली है। उसका कारण अगर फॉरेन बैंक चार्जेस ही है तो, तो रियायत मिलेगी, वरना फिर आपकी जो रिड्यूस्ड एफओबी होती है उस पर कैलकुलेशन की जाएगी। तो आपको बताना पड़ेगा कि reduction in realised FOB due to foreign bank charges है, और उसके लिए बैंक सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा कि भाई हाँ हमने सौ डॉलर का यहां पर बैंक चार्ज लिया है, वैसे करके। तो निचोड़ क्या है पूरी बात का, वो ये कि foreign bank charges will not be deducted in computing duty drawback और एनी अदर काइंड ऑफ जो हमारे एक्सपोर्ट्स बेनिफिट्स होते हैं। उसके बाद में सेक्शन 99 बी आइडेंटिटी की बात कर रहा है। आज की डेट में आइडेंटिटी का प्रूफ क्या होता है जी? आधार कार्ड। अगर किसी के पास आधार कार्ड नहीं तो फिर और अदर वाइबल ऑप्शंस जो होते हैं वो आपको देने पड़ेंगे, जैसे कि मान लीजिए पासपोर्ट वगैरह हो गया। साइड इफेक्ट क्या होंगे अगर आप आइडेंटिटी नहीं देते हैं? तो भाई साहब अगर आपकी आइडेंटिटी ही मेंटेन नहीं होगी तो फिर कुछ भी नहीं हो पाएगा, है कि नहीं जी? तो कोई बात ही नहीं कर पाएंगे फिर तो हम। लाइक जैसे क्लियरेंस ऑफ गुड्स है, रिफंड है, ड्यूटी ड्रॉबैक है, एग्जम्पशन है, रजिस्ट्रेशन, लाइसेंस, कुछ भी जितने भी आपकी कम्युनिकेशन है, हर तरह से आपकी कम्युनिकेशन ब्लॉक हो जाएगी अगर आप अपना आइडेंटिटी प्रूफ नहीं देते हो तो। और आइडेंटिटी प्रूफ क्या है? आपका आधार कार्ड। और अगर आधार नंबर नहीं है आपके पास तो आपका जो पासपोर्ट की अगर कॉपी है तो वो चलेगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के अंदर भी एक मामूली सा चेंज है, आप मान के चलो कि कोई चेंज है ही नहीं, कि लाइक अगर मान लो कोई व्यक्ति है जो हंड्रेड परसेंट यूएई को सप्लाई करके चल रहा है तो उसे डीम्ड एक्सपोर्ट कहा जाएगा। तो यहां जो बीसीडी वगैरह ये पे करके आता है उसका बेनिफिट पहले दिया जाता था, ब्रांड रेट के हिसाब से दिया जाता था, एक्चुअल बेसिस पे दिया जाता था, लेकिन अब वो भी आपका ऑल इंडस्ट्री रेट के हिसाब से ही दिया जाएगा। तो अमेंडमेंट ना के बराबर है, आप इसे छोड़ भी सकते हैं। तो ऐसे करके यहां पर हमारी बात हो जाती है राधे। और ये क्या क्या बातें रही एक बार एक एक लाइन में फिर से बोल दूं, मेरा मन कर रहा है। हाँ सर बोल दो। एक तो रहा जी आपका ये इस क्लास के अंदर सीवीडी ऑन सब्सिडाइज्ड आर्टिकल में अगर आपने आ, किसी प्रोडक्ट पर ये ड्यूटी लगती है, आपने उसका नाम बदलने का प्रयास किया या कंट्री बदलने का प्रयास किया, गुड्स का नाम बदला या कंट्री का नाम बदला, तो भी ये ड्यूटी लगा दी जाएगी। नाइन सी के अंदर बात करता है कि अगर ऑर्डर पास किया जाता है with respect to CVD on subsidised article, anti dumping duty या फिर सेफगार्ड ड्यूटी का भी, तो फिर उसके अगेंस्ट जो अपील जाएगी वो आपकी अपीलेट ट्रिब्यूनल में जाएगी। जो फॉरेन बैंक चार्जेस हैं उनको इग्नोर किया जाएगा, उनको नहीं घटाया जाएगा for the purpose of calculating FOB for export incentives purposes. Validation के लिए आप चूंकि डिपार्टमेंट से कम्युनिकेशन करनी है, किसी भी तरह की आइडेंटिटी प्रूफ चाहिए जो कि आधार कार्ड होता है, अदरवाइज फिर जो आपके वाइबल ऑप्शंस हैं वो यहां पर आ सकते हैं। और अगर आप आइडेंटिटी प्रूफ नहीं देंगे तो फिर आपकी कम्युनिकेशन पूर्ण रूप से रुक जाएगी। और यह है आपका फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के अंदर कि अगर कोई बंदा डीम्ड एक्सपोर्ट करता है तो उसे अपने जो बेनिफिट कैलकुलेट करने, क्योंकि एक्सपोर्ट करने पर हमें पता है एक्सपोर्ट करने पर जो इनपुट साइड के टैक्सेस हमारे होते हैं उनका हमें बेनिफिट मिल जाता है। तो पहले वो आपके एक्चुअल बेसिस पे दिए जाते थे, लेकिन आज की डेट में वो भी आपके ऑल इंडस्ट्री रेट के हिसाब से दे दिए जाएंगे। तो ये जो क्लास आप पढ़ने वाले हैं इसमें ये आपकी अमेंडमेंट्स थी और मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। राधा रानी कृपा आपके ऊपर सदा सदा।